Hello everyone, welcome to study shelter. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जो है एडुटेरिया के द्वारा जो बिहार प्राथमिक शिक्षक का बुक जारी किया गया है पंद्रह सेटों का, उसका सेट नंबर सेवन को हम लोग देखेंगे। इसके पहले के वन टू सिक्स सेट को हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस कर लिया था और आज से नंबर सेवन के सभी एक सौ बीस प्रश्नों को हम लोग देखने वाले हैं। और इसमें आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा, हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी को हम लोग जो है डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं आज सेट नंबर सेवन को। देखिए, सेट नंबर सेवन में जो पहला क्वेश्चन आपको पूछा गया है वो ये पूछा गया कि प्रथम कर्नाटक युद्ध में फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व किसने किया था। ठीक है, तो ऑप्शन है Dupleix, Francois Martin, Count de Lally, Alfonso d'Albuquerque या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा, ये जो प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ था ये आपका अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच, बीच हुआ था और इसमें जो है डुप्ले ने जो है फ्रांसीसी का नेतृत्व किया था। अब बात है कि ये हुआ कब था, तो इसका जो टाइम पीरियड है वो आपका सत्रह सौ अड़तालीस से ले सत्रह सौ छियालीस से लेके जो है सत्रह सौ अड़तालीस तक ये होता है, छियालीस से लेके अड़तालीस तक। और ये जो है समाप्त किससे होता है, तो ये होता है एला सापला की संधि है, उसके तहत ये समाप्त होता है, एला सापला की संधि। देखो, जो कर्नाटक युद्ध है ये तीन कर्नाटक युद्ध होते हैं और ये तीनों जो है उसका रीजन ये होता है कि इंग्लैंड और फ्रांस ये यूरोप में एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं और उसी का परिणाम जो है वो भारत में दिखता है। भारत में जो है इन दोनों में प्रतिद्वंदता पहले से होती है और इंग्लैंड में युद्ध होने का परिणाम भारत में भी युद्ध के रूप में देखा जाता है। उसी के तहत प्रथम कर्नाटक युद्ध हो रहा है और उसमें क्या है कि छियालीस से अड़तालीस तक होता है, एला सापला की संधि के तहत खत्म हो जाता है। एग्जाम में ये पूछा जाता है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध की संधि के तहत समाप्त हुआ। उसके बाद फिर आपका एक होता है सेकेंड कर्नाटक युद्ध, वो कब होता है, तो वो होता है आपका जस्ट एक साल बाद सत्रह सौ उनचास से लेके जो है सत्रह सौ चौवन तक ये आपका सेकेंड होता है। और इसमें क्या है कि डुप्ले की हार होती है और फिर गोडेहू जो है वो आता है, फ्रांस से फ्रांसीसी का नेतृत्व जो है फिर गोडेहू के द्वारा किया जाता है। इसमें डुप्ले हार जाता है और उसे वापस बुला लिया जाता है। और ये जो आपका समाप्त होता है ये होता है पांडिचेरी की संधि के तहत, पांडिचेरी की संधि के तहत जो है ये समाप्त होता है, ये ध्यान रखिएगा। और पांडिचेरी की स्थापना किसने किया था, तो फ्रैंकोइस मार्टिन के द्वारा जो है पांडिचेरी की स्थापना की जाती है सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, सोलह सौ चौहत्तर में। एक थर्ड आपका कर्नाटक युद्ध होता है, थर्ड कर्नाटक युद्ध, और ये कब से कब होगा, तो ये आपका जो है सत्रह सौ छप्पन से लेके सत्रह सौ तिरसठ तक। ठीक है, ये सप्तवर्षीय जो युद्ध हुआ था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में, उस सात वर्षीय युद्ध का ही ये एक परिणाम था, सप्तवर्षीय युद्ध।
अंग्रेज और फ्रांस के बीच हो रहा था, तो उसी का ये परिणाम बोला जाता है कि आपका तृतीय कर्नाटक युद्ध था। और ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि ये किस संधि के तहत समाप्त हुआ था, तो ये पेरिस की संधि के तहत समाप्त हुआ था। और देखो ये सात वर्ष का युद्ध है, तो बीच में बहुत सारे युद्ध होंगे, उसी में एक आपका जो है वांडीवास का युद्ध होता है, वांडीवास का युद्ध, ठीक है। और ये होता कब है, ये आपका 1760 में होता है। और इस वांडीवास में ही जो है अंग्रेजों ने फ्रांसीसी का वास कर दिया था, मतलब धो डाला था। और उसी के बाद जो है फ्रांसीसी जो है उनका भारत में जो है एक तरीके से उनका साम्राज्य समाप्त हो जाता है। उनके सारे जो क्षेत्र थे उन सब पे उनके ऊपर जो है अंग्रेज का कब्जा हो जाता है। तो एक तरीके से वांडीवास में जो है अंग्रेजों ने फ्रांसीसी सेना को धो दिया था और फिर वो बाहर निकल जाते हैं। हालांकि कुछ क्षेत्र जो है उनका काफ़ी समय तक भारत में रहता है, लेकिन जो प्रतिद्वंदता थी फ्रांसीसी की वो समाप्त हो जाती है, तो ये याद रखिएगा। अगर बात करें अल्फांसो द अल्बुकर्क की, तो ये आपका कौन था, ये आपका पुर्तगाली गवर्नर था, पुर्तगाली गवर्नर या वाइसराय जो भी बोलिए, ये पुर्तगाली था। और इसी ने जो है गोवा पे अधिकार किया था, गोवा पे अधिकार किया था। पूछा जाता है कब किया था, और ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, तो याद रखिएगा 1510 ईस्वी में इसने जो है गोवा पे अधिकार किया था, 1510 में। किसने, अल्फांसो द अल्बुकर्क जो पुर्तगाली गवर्नर था उसने अधिकार किया था गोवा पे। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है चुआर विद्रोह कब हुआ था? ऑप्शन है सोलह सौ छियासठ, पंद्रह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ इक्कीस या अठारह सौ छिहत्तर। तो ये जो आपका चुआर विद्रोह होता है ये आपका होता है कब? सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में, सत्रह सौ छियासठ। इस विद्रोह को जो है वो जंगल महल विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। कौन सा? जंगल महल विद्रोह। ये जो एरिया था जंगल महल, वहीं पे ये विद्रोह होता है। और अगर पूछा जाए कि चुआर विद्रोह जो है वो किस क्षेत्र में हुआ था, तो ये बंगाल में हुआ था। और ये एक लंबे समय तक चलता है, सत्रह सौ छियासठ से लेके जो है अठारह सौ सोलह तक ये चलता है। तो इसमें जो मतलब कई लोगों ने इसमें योगदान दिया था, लेकिन इसमें स्टार्टिंग में जो नाम आता है वो आता है दुर्जन सिंह का। उन्हों उनके द्वारा ये इस विद्रोह का नेतृत्व किया गया था। अगर कारण की बात करें तो कारण यही था कि जो अंग्रेज थे और ज़मींदार थे उनके द्वारा जो है टैक्स अर्थात जो कर था वो बढ़ा दिया गया था। और उस क्षेत्र में एक तो वन वाला क्षेत्र था और ज़्यादा जो है वन उत्पाद से इनकम नहीं होता था, तो यही सब कारण के द्वारा जो है ये चुआर विद्रोह होता है। देखते हैं आगे। पूछा जा रहा है द्वै शासन प्रणाली का जन्मदाता इनमें से कौन था? तो देखिए द्वै शासन प्रणाली का जो जन्मदाता है वो डुप्ले को मान, ये सॉरी डुप्ले नहीं, लियोनस कार्टिस को माना जाता है। और इनके अनुसार द्वै शासन वैसे शासन होता था जिसमें या तो ज़बरदस्ती या फिर किसी कानून के तहत एक ही क्षेत्र में दो लोग के द्वारा शासन किया जाता है। अगर भारत में देखें तो द्वैध शासन सबसे पहले कहाँ लॉर्ड क्लाइव के द्वारा लगाया था बंगाल के क्षेत्र में, जिसमें राजस्व जो है वो संग्रह करने का अधिकार और सैनिक संरक्षण तथा विदेशी मामले वो जो है कंपनी के पास था, जबकि शासन करने का जो अधिकार था वो जो है नवाब के पास था। तो ये चीज़ जो है वो द्वैध शासन के अंतर्गत हो रहा था। तो दो तरीका देख लिए, एक तो या तो ज़बरदस्ती या फिर कानूनी रूप से। तो लॉर्ड क्लाइव ने उस टाइम में किया था बंगाल में, और उसके बाद जो है, ठीक है, उसके बाद फिर आप देखोगे तो 1919 के एक्ट के तहत भी जो है वो प्रांतों में द्वैध शासन की स्थापना की गई थी, जो बाद में 1935 में इसे समाप्त कर दिया जाता है। तो ये दो टाइम देखा जाता है। अगर हम डुप्ले की बात करें तो डुप्ले जो है वो सहायक संधि का जनक के रूप में जाना जाता है। सहायक संधि का जनक, देखो ऐसे तो सहायक संधि जो है ब्लेजली के नाम से आता है कि ब्लेजली ने किया था, लेकिन जो सबसे पहले भारत में वो यूज किया था वो डुप्ले ने किया था। देखते हैं अगले प्रश्न को पूछा जा रहा है, महार आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? Mahatma Gandhi, AP Periyar, B R Ambedkar या चिदम्बरम पिल्लई। तो याद रखिएगा भीमराव अंबेडकर उनके द्वारा जो है महार आंदोलन किया जाता है। महार था क्या? तो महार जो है एक शेड्यूल कास्ट बोल सकते हैं, एससी कास्ट था महाराष्ट्र का, और इन लोगों के खिलाफ जो है मतलब सामाजिक रूप से काफ़ी भेदभाव होता था। इन्हें जो है पानी वगैरह भी पीने नहीं दिया जाता था तालाबों से, तो उसकी के विरुद्ध जो है एक महार आंदोलन होता है, जिसका नेतृत्व जो है भीमराव अंबेडकर के द्वारा होता है। और इनके द्वारा जो है उन्नीस सौ सत्ताईस से लेकर 1930 का जो ये काल था उस टाइम काफ़ी आंदोलन किए जाते हैं महार लोगों के पक्ष में, ठीक। तो ये याद रखिएगा। और एक चीज़ ये पूछा जाता है कि भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो है वो शेड्यूल कास्ट से रिलेटेड कौन सा एक संगठन का स्थापना किया गया था, तो याद रखिएगा all India schedule caste federation, इसकी स्थापना जो है वो भीमराव अंबेडकर के द्वारा किया जाता है। और एक और था आज़ाद मजदूर संघ, उसका भी जो स्थापना है वो भीमराव अंबेडकर करते हैं, आज़ाद मजदूर संघ, ठीक। तो इन दोनों को आप याद रखिएगा। अगर पूछा जाए कि ऑल इंडिया जो शेड्यूल कास्ट फेडरेशन था उसका स्थापना कब होता है, तो ये आपका 1942 में होता है। आगे गीता रहस्य किसने लिखा था, तो गीता रहस्य जो है वो बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है। और ये पूछा जाता है कि गीता रहस्य जो है बाल गंगाधर तिलक ने कहाँ लिखा, तो ये आपका मांडले जेल में लिखे थे, मांडले जेल में इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी। और इसके अलावा एक और पुस्तक इन्होंने लिखा है वो है Arctic home, Arctic home of the Veda, Arctic home of the Veda, ये पुस्तक भी जो है वो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया था।
अगर बात करें गोपाल कृष्ण गोखले की तो ये जो है महात्मा गांधी के गुरु थे और इनके द्वारा जो है पुस्तक लिखी गई थी। एक तो आपका नेशन पुस्तक था जो इन्होंने लिखा था और इनके द्वारा एक और पत्रिका जारी किया जाता था जो कि हितवाद कहलाता था, ठीक है। और महात्मा गांधी के चूँकि ये गुरु गुरु थे तो महात्मा गांधी ने जो है एक पुस्तक लिखी थी धर्मात्मा गोखले। धर्मात्मा गोखले ये महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था गुजराती लैंग्वेज में, जो कि गोपाल कृष्ण गोखले के जीवन के ऊपर था। अगला देखते हैं, पूछा जा रहा है अखिल भारतीय राज्य जन परिषद का गठन कब किया गया था? 1916, 1927, 1921 या 1928? तो याद रखिएगा ये जो है 1927 में किया जाता है। कब? 1927 में। और इसका पहला सत्र जो है वो आपका कहाँ पे होता है? अखिल भारतीय राज्य जन परिषद का, ये आपका बॉम्बे में किया जाता है, बॉम्बे में किया जाता है। और जिसके अध्यक्ष जो है वो आपका जवाहरलाल नेहरू बनते हैं। जवाहरलाल नेहरू जो है इसके अध्यक्ष बनते हैं। यह जो अखिल भारतीय राज्य जन परिषद था ये एक्चुअली में करता क्या था, तो ये आप जो भी आपका जो ब्रिटिश रियासत थे, ठीक है, मतलब कि जैसे जहाँ पे राजा लोग पहले से राज कर रहे थे, तो वैसे जो भी ब्रिटिश प्रांत थे उन सभी ब्रिटिश रियासतों में जो है ये राजनीतिक आंदोलन को बढ़ावा देने का काम कर रहा था। और इसी को फिर हम लोग प्रजामंडल के नाम से भी जानते हैं, प्रजामंडल, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, जैसे कि आपका सिंधिया हो गया या फिर और भी जो राजवाड़ा लोग थे, ये ज़्यादातर आपको प्रभावी दिखेगा कहाँ, राजस्थान वाले एरिया में, ठीक है। राजस्थान में प्रजामंडल जो है उन वहाँ पे ज़्यादा आपको एक्टिव दिखने को मिलेगा। तो जो भी ब्रिटिश रियासत थे उन सभी में जन आंदोलन को बढ़ाने के लिए जो है ये समूह का गठन किया गया था। और जिस कब किया गया था? 1927 में। और पहला जो बैठक हुआ अब बम्बई में हुआ, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया। और जवाहरलाल नेहरू ही जो है वो 1946 तक इसके अध्यक्ष बने हुए रहते हैं। फिर 1948 में जो है इसे समाप्त कर दिया जाता है। आगे की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, मुस्लिम लीग और अखिल भारतीय खिलाफत समिति के अध्यक्ष पद के लिए चुने जाने वाले एकमात्र व्यक्ति कौन थे? पूछा जा रहा है कि वो कौन व्यक्ति था जो राष्ट्रीय कांग्रेस में भी था, मुस्लिम लीग में भी था और अखिल भारतीय खिलाफत जब समिति गठित हुई थी उसका भी अध्यक्ष बना था। तो वो एक मात्र आदमी जो है वो हकीम अजमल खां थे, हकीम अजमल खां। और ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जो इन तीनों से जुड़े हुए थे। और देखो यही हकीम अजमल खां जो है बाद में जब आज़ादी मिलती है तो ये क्या होता है कि संचार मंत्री बनते हैं, संचार मंत्री बनते हैं। कौन? तो रफ़ी अहमद किदवई संचार मंत्री।
और हकीम अजमल खां जो है इनका सबसे बड़ा योगदान देखने को मिलता है कि ये जो है दिल्ली का जो आपका जामिया विश्वविद्यालय है, जामिया विश्वविद्यालय, उसकी स्थापना में जो है वो हकीम अजमल खां का योगदान था। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी केवल एक सूक्ष्म अल्पसंख्यक का प्रतिनिधित्व करती है, ये किसकी राय थी? तो याद रखिए डफरिन के द्वारा ये बोला गया था। डफरिन को सिर्फ लगता था कि ये जो है सिर्फ एक अल्पसंख्यक लोग का प्रतिनिधित्व करता है और उसी के संबंध में ये स्टेटमेंट दिया गया था। अगर पूछा जाए कि किस वायसराय के काल में जो है वो आपका कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तो याद रखिएगा और वो डफरिन के टाइम में ही हुआ था। डफरिन के टाइम में ही जो है कांग्रेस की स्थापना होती है। और कब होता है कांग्रेस का स्थापना? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को। ये आपको याद ही होगा, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी इस डेट को जो है कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और देखो अलग अलग लोगों के द्वारा जो है अलग अलग प्रतिक्रियाएं दी गई कांग्रेस की स्थापना के बाद। जैसे डफरिन का हम लोगों ने देख लिया, लॉर्ड कर्जन ने क्या बोला था कि कांग्रेस जो है अपने पतन की ओर जा रही है और मैं चाहता हूँ कि जो है इसके पतन में जो है इसकी मदद करूँ, ठीक है। और ये bpsc के द्वारा पूछा भी गया है कि कौन कहा था कि कांग्रेस जो है अपने पतन की ओर जा रही है और मैं उसमें मदद करना चाहता हूँ, तो कर्जन के द्वारा। अरविंद घोष ने भी जो है वो बोला था कि कांग्रेस जो है वो क्षय रोग से मरने वाली है, क्षय रोग से मरने वाली है। इसके अलावा उन्होंने बोला था कि कांग्रेस जो है वो भीख मांगने वाली संस्था है, भीख मांगने वाली संस्था है, ये जो है आपका अरविंद घोष के द्वारा बोला गया था कांग्रेस के बारे में। देखते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा जा रहा है, सोम प्रकाश नाम नामक पत्रिका का संबंध किससे है? ईश्वरचंद्र विद्यासागर, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो याद रखिएगा जो सोम प्रकाश पुस्तक थी वो जो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर के द्वारा लिखा गया था। ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने जो है वो विधवा पुनर्विवाह में के लिए भी काम किया और उन्हीं के बदौलत जो है अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह जो है वो कानून बन के आता है। इसके अलावा जो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने कई सारी पुस्तकें लिखी, जैसे एक बहु विवाह जो है ईश्वरचंद्र विद्यासागर के द्वारा ही लिखा गया था। इन्होंने मेनली जो है महिलाओं के उत्थान के लिए जो है कार्य किया था। अगर बात करें बाल गंगाधर तिलक की, तो बाल गंगाधर तिलक ने गीता रहस्य लिखा, जो कि हम लोगों ने अभी देखा था। इन्होंने गीता रहस्य लिखा था मांडले जेल में। और इनके द्वारा जो पत्रिका की अगर बात करें तो एक केसरी और दूसरा मराठा, ये दो जो है पत्रिका इनके द्वारा जारी किया जाता था। जो मराठा था वो इंग्लिश में था और ये एक दैनिक पत्रिका था, डेली आता था, ठीक है। जबकि जो केसरी था ये आपका क्या था, ये मराठी लैंग्वेज में था और ये वीकली था, साप्ताहिक पत्रिका थी, तो ये आप याद रखिएगा। वहीं अगर बात करें दयानंद सरस्वती की, तो इनके द्वारा जो है 1875 में आर्य समाज की स्थापना की जाती है। कब? 1875 में। और इन्होंने जो है काफ़ी कुछ किया था। एक अखंड पताका जो है वो इनके द्वारा जारी किया गया था। देखते हैं आगे, पूछा जा रहा है इंडियन नेशन समाचार पत्र की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, मौलाना मजरुल हक, महाराजा कामेश्वर सिंह या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराजा कामेश्वर सिंह। जो दरभंगा के महाराज थे महाराजा कामेश्वर सिंह, इन्हीं के द्वारा जो है ये द इंडियन नेशन समाचार पत्र जारी किया जाता था और इसका जो प्रकाशन होता था वो आपका पटना से होता था, पटना से इसका प्रकाशन होता था। और अगर ईयर की बात करें तो 1931 ईस्वी के आसपास ये पत्रिका जो है वो जारी की गई थी। आगे भारत में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले वायसराय कौन थे? ऑप्शन है Lord Linlithgow, Lord Mayo, Lord Elgin, Lord Lytton या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा लंबे समय तक जो है लॉर्ड लिनलिथगो ही था और इन सब में, और इनका जो कार्यकाल है वो आपका 1936 से लेके जो है 1944 के आसपास तक मिलता है, ठीक है। और आप देखो तो जितने भी ये महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, जैसे आपका भारत छोड़ो आंदोलन, उसके पहले व्यक्तिगत सत्याग्रह, फिर आपका सेकेंड वर्ल्ड वार, वो सारा जो है वो लॉर्ड लिनलिथगो के काल में ही आपका हो रहा है। इसी के टाइम में क्या है कि आपका अगस्त ऑफर भी आता है, फिर नाइनटीन थर्टी ये सारा चीज़ जो है इनके काल में होता है। तो ये आप याद रखिएगा, कब से 1936 से लेकर उन्नीस सौ तैंतालीस चौवालीस तक का जो इनका टाइम पीरियड है। वहीं अगर लॉर्ड मेयो की बात करें तो लॉर्ड मेयो जो है वो, वो टाइम पीरियड एक साल का ही होता है इनका, अठारह सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ नहीं, अठारह सौ उनहत्तर से लेके जो है आपका बहत्तर तक ये तीन साल का ये टाइम पीरियड होता है। और सारा काम जो ये आपका अठारह सौ बहत्तर में ही करते हैं। जैसे कि आपका हो गया प्रथम जनगणना जो हुआ था आपका वो अठारह सौ बहत्तर में ही हुआ था। तो वो सारे काम, फिर एक मेयो कॉलेज का स्थापना है वो भी किया जाता है। और इस उनकी जो हत्या है वो आपका किया गया था एक अफगान के द्वारा चाकू मारकर हत्या की गई थी, कहाँ पे, तो अंडमान निकोबार में हत्या हुआ था लॉर्ड मेयो का। और बात करें लॉर्ड एल्गिन की, तो लॉर्ड एल्गिन का जो टाइम पीरियड है वो आपका अठारह सौ बासठ से तिरसठ का रहता है। वहीं लॉर्ड लिटन जो है वो आपको अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी तक मिल जाएगा। और इसी के द्वारा जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया था। इसी के टाइम में जो विक्टोरिया थी, महारानी विक्टोरिया, उसको जो है केसरी हिंद की उपाधि दी गई थी। आगे निम्नलिखित में कौन सा नेता खिलाफत आंदोलन से जुड़ा हुआ था? मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, चितरंजन दास या फिर इन सभी को हमें कूट में देखना है। तो देखो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा वो होगा आपका एक, दो और तीन। मोहम्मद अली, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और चितरंजन दास, ये सभी जो है खिलाफत आंदोलन से जुड़े हुए थे। खिलाफत आंदोलन का अगर देखें तो ये हुआ क्यों था, तो तुर्की में जो खलीफा था, मुस्लिम का सबसे बड़ा प्रतिनिधित्व जो माना जाता था खलीफा, उस पद को समाप्त कर दिया गया था।
ठीक। और उसी के खिलाफ जो है मुस्लिम लोगों के द्वारा जो है ये विद्रोह किया जा रहा था। और 1919 ईस्वी में दो भाई, एक तो आपका मोहम्मद अली और दूसरा जो है शौकत अली, इन दोनों के द्वारा इसका शुरुआत किया गया था। लेकिन बाद में फिर बाकी लोग भी जोड़ते हैं, जैसे मौलाना अबुल कलाम जोड़ते हैं, चित्तरंजन दास जोड़ते हैं। और गांधी जी के द्वारा जो है काफ़ी अच्छा अवसर देखा गया कि हम लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है वो मिल के कर लेंगे अगर मुस्लिम लीग भी जो है साथ आए तो। और इसीलिए वो जो है एक अखिल भारतीय स्तर पे एक सम्मेलन की अध्यक्षता करते हैं खिलाफत आंदोलन के खिलाफ, मतलब खिलाफत आंदोलन के पक्ष में एक जो अखिल भारतीय वो कॉन्फ्रेंस है उसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी के द्वारा की जाती है। और ये पूछता भी है कि खिलाफत आंदोलन का जो राष्ट्रीय सम्मेलन का अध्यक्ष कौन थे, तो महात्मा गांधी थे। फिर आगे पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर तेरह में कि आधुनिक भारत में युगांतर आश्रम था। तो देखिए युगांतर आश्रम जो है वो आपका गदर पार्टी का मुख्यालय था। और गदर पार्टी क्या था, तो ये जो है आपको सैन फ्रांसिस्को में मिलेगा, सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना की गई थी। और किसके द्वारा किया गया था अगर ये पूछा जाए तो याद रखिएगा दो नाम आपका आता है, एक तो आपका आता है लाला हरदयाल का, लाला हरदयाल, और दूसरा जो है सोहन सिंह भकना, इन दोनों का नाम आता है इससे जुड़ा हुआ। और इस गदर पार्टी के द्वारा ही जो है एक पत्रिका लॉन्च की गई थी, गदर पत्रिका। और ये पत्रिका जो है वो आपका साप्ताहिक था, वीकली पत्रिका थी, साप्ताहिक था। और इस ये जो पूछा जाता है कि जो गदर पत्रिका थी इसका पहला अंक किस लैंग्वेज में था, तो वो जो है उर्दू में था। और उसके बाद फिर बाकी लैंग्वेज जैसे पंजाबी में, उसके बाद इंग्लिश में, फिर एक जो है खास लैंग्वेज में था वो था पोस्तो, पोस्तो लैंग्वेज में भी ये पत्रिका जो है वो आपका जारी किया गया था। ठीक है, देखते हैं आगे। पूछा जा रहा है सविनय अवज्ञा आंदोलन अब वापस ले लिया गया था। तो देखो सविनय अवज्ञा आंदोलन होता कब है, तो ये आपका 1930 में होता है। ठीक, और इसकी शुरुआत जो है वो आपका दांडी मार्च होने के बाद, नमक कानून तोड़ने के बाद इसकी शुरुआत होती है। और इसे क्या होता है कि आपको मालूम होगा जो सेकेंड गोलमेज सम्मेलन होता है, ठीक है, सेकेंड गोलमेज सम्मेलन कब होता है, 1931 में। तो उसमें शामिल होने के लिए लॉर्ड इरविन और गांधी के बीच जो है एक गांधी इरविन समझौता होता है, जिसे दिल्ली समझौता भी बोलते हैं। इस दिल्ली समझौते मार्च में होता है ये। इस दिल्ली समझौते के बाद ही जो है क्या होता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को जो है स्थगित कर दिया जाता है। लेकिन अब जब सेकेंड गोलमेज सम्मेलन आपका जो है वो सफल नहीं होता तो उसके बाद वापस से तीन जनवरी तीन जनवरी 1932 को जो है वापस से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया जाता है। लेकिन अब बाद में क्या होता है कि ये स्थिर हो जाता है, मतलब ज़्यादा इसमें एक्टिविटी नहीं होते रहता है और बहुत लंबा हो जाने के कारण जो है वो आंदोलन जो है अच्छे से परफॉर्म नहीं करते हो कर रहा होता है। तब जाके जो है महात्मा गांधी के द्वारा इसे अप्रैल 1934 में वापस ले लिया जाता है। कब? अप्रैल 1934 में महात्मा गांधी जी के द्वारा वापस ले लिया जाता है। तो याद रखिएगा कि पूरी तरीके से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब समाप्त हुआ था, तो वो आपका अप्रैल 1934 में समाप्त हुआ था।
और उन्नीस सौ सैंतीस में ये प्रांतीय चुनाव होता है, तो ये तो उसके पहले ही हुआ था और उन्नीस सौ चौंतीस में ही हो जा रहा है। पूना पैक्ट की अगर बात करें तो पूना पैक्ट आपका कब हो रहा है, तो ये आपका जो उन्नीस सौ बत्तीस में हो रहा है। सितंबर 1932 में जो है आपका पूना पैक्ट होता है, सितंबर 1932 में, जिसमें जो है जो भी निचले वर्ग के लोगों थे उनके लिए भीमराव अंबेडकर के द्वारा बोला जाता है कि हमें जो है सीट दिया जाए चुनावों में, जो है प्रांतीय चुनावों में जो है वो सीट की मांग कर रहे थे विधानमंडल के चुनाव में। तो वो चीज़ जो होता है महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच जो है ये पूना पैक्ट होता है सितंबर 1932 में। और द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत तो वो आपको मालूम ही है कि 1938 में होता है, तो उसके काफ़ी पहले जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस ले लिया गया था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे पूछा जा रहा है कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं। पूछा जा रहा है कि आधुनिक भारतीय इतिहास के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा विचार की आधुनिक भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला है कि हड़प नीति, सहायक संधि, लाहौर की संधि, पिट्स इंडिया एक्ट। बोला जा रहा है इन सभी को क्रम में लाना है। तो देखो जो हड़प नीति है वो आपका लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लाया गया था और लॉर्ड डलहौजी का जो टाइम पीरियड है वो आप देखोगे तो अठारह सौ अड़तालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन का देखने को मिलता है। वहीं अब अगर बात करें सहायक संधि की तो ये आपका लॉर्ड ब्लेजली के द्वारा लाया गया था और ब्लेजली का जो टाइम पीरियड है वो आपका और पहले का है सत्रह सौ अंठानवे से लेके अठारह सौ पाँच का था, है ना। और फिर है लाहौर की संधि, तो लाहौर की संधि ये प्रथम सिख एंग्लो सिख जो युद्ध हुआ था उसके बाद हुआ था और ये जो होता है आपका अठारह सौ छियालीस में ही होता है, ठीक। तो याद रखिएगा ये कब हो रहा है आपका अठारह सौ छियालीस में हो रहा है। और इसमें एक चीज़ ये पूछा भी जाता है कि उस टाइम कौन सिग्नेचर किया था, तो दिलीप सिंह के द्वारा ये जो है सिग्नेचर किया गया था और सिखों के। और दिलीप सिंह का उम्र जो है इस टाइम जो है मात्र सेवन ईयर था, सात साल के थे तब जो है लाहौर की संधि कर ली जाती है। और काफ़ी सारा क्षेत्र जो है जो दोआब का क्षेत्र था वो अंग्रेज़ों के द्वारा ले लिया जाता है। साथ ही अंग्रेज़ों ने जो है लाहौर में अपना एक प्रतिनिधि भी रखना शुरू कर दिया था। फिर है पिट्स इंडिया एक्ट, तो आपको मालूम होगा जो पिट्स इंडिया एक्ट है ये आपका कब आता है, ये आपका आता है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, सत्रह सौ चौरासी में। तो अगर आप सारी चीज़ों को देखो तो सबसे पहले आपका कौन सा दिखेगा, पिट्स इंडिया एक्ट ही आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो चार नंबर सबसे पहले हो जाएगा। उसके बाद कौन सा है, तो सहायक संधि, ये सत्रह सौ अंठानवे में है, तो चार के बाद आपका दो आ जाएगा। और फिर सत्रह सौ अंठानवे के बाद अगर आप देखो तो अठारह सौ छियालीस, अठारह सौ छियालीस में अठारह ये लाहौर की संधि हो रहा है, तो फिर लाहौर की संधि और उसके बाद फिर हड़प नीति, मतलब चार दो तीन एक जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था, तो आप सबको मालूम है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना जो है वो किसने किया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। और यहाँ पे जो है वो दिया हुआ नहीं है, तो सही आंसर आपका हो जाएगा option number E, Chandragupta Maurya. Chandragupta Maurya के द्वारा किया जाता है। और किसे हरा के? तो नंद वंश का जो शासक था धनानंद, उसे हरा के किया जाता है। किसकी सहायता से अगर पूछा जाए तो विष्णुगुप्त चाणक्य, इनके सहायता से जो है मौर्य साम्राज्य की स्थापना की गई थी, विष्णुगुप्त की सहायता से, या फिर इन्हीं का नाम चाणक्य है, या फिर कौटिल्य के नाम से भी जाने जाते हैं। देखो चाणक्य, विष्णुगुप्त, कौटिल्य सब एक ही नाम है। और इन्हीं के द्वारा क्या है कि अर्थशास्त्र नामक एक बुक लिखा गया है, अर्थशास्त्र। श्रीगुप्त की बात करें तो ये जो है आपका गुप्त वंश की स्थापना करते हैं, गुप्त वंश का स्थापना जो है श्रीगुप्त के द्वारा किया जाता है। ठीक, और बिंदुसार क्या था कि आपका चंद्रगुप्त मौर्य का, चंद्रगुप्त मौर्य जो था उसका वंशज आपका, मतलब उसके बाद जो बिंदुसार आता है, बिंदुसार के बाद अशोक आता है। फिर क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखते हैं। पूछा जा रहा है बलदेव सहाय ने किस दौरान अधिवक्ता के पद से इस्तीफा दे दिया था? ऑप्शन है रॉलेट एक्ट, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन दो दो है ऑप्शन में, उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो याद रखिएगा भारत छोड़ो आंदोलन के टाइम में ही जो है वो बलदेव सहाय के द्वारा अपना जो अधिवक्ता पद है वो उन्होंने वापस कर दिया था। और ये थे कहाँ के? तो ये बिहार के थे। बलदेव सहाय जो है वो बिहार के थे। ठीक, देखते हैं आगे। पूछा जा रहा है पाकिस्तान शब्द सबसे पहले किसने दिया था? ऑप्शन है मोहम्मद इकबाल, चौधरी रहमत अली, मोहम्मद अली जिन्ना या रहमत अली। तो देखो ये जो है रहमत, चौधरी रहमत अली के द्वारा दिया गया था। और ये कब दिया गया था? तो 1930 ईस्वी में क्या होता है, 1930 ईस्वी में मोहम्मद इकबाल ने इस शब्द पाकिस्तान का सुझाव दिया था। किसने? तो मोहम्मद अली ने। लेकिन बाद में क्या होता है कि 1930 में चौधरी रहमत अली के द्वारा जो है कैम्ब्रिज के उस टाइम स्टूडेंट थे, वो पाकिस्तान जो है एक एक्रोनेम के रूप में इन्होंने दिया था। ठीक है, जिसका मतलब ये होता था कि जो पी था वो आपको जो है पंजाब का एरिया था, पी से पंजाब, ए से जो है अफगान का जो क्षेत्र था वो आता था, अफगान का क्षेत्र, और के था आपका कश्मीर जो है कश्मीर और जो सिंध का एरिया है उसे रिप्रेजेंट करने के लिए इन्होंने जो है ये दिया था। सिंध मतलब कि जो आपका बलूचिस्तान का एरिया है वो बलूच एरिया को इन्होंने इसमें डिनोट किया था। तो एक तरीके से पाक एक एक्रोनेम था और फिर स्थान जो वो रहने का स्थान होता है तो वो सारा चीज़ मिला के इन्होंने जो है चौधरी रहमत अली ने ये चीज़ें दिया था पाकिस्तान का नाम। फिर जो है क्या होता है कि 1940 में जो मुस्लिम लीग है उसके द्वारा एक जो है ये प्रस्ताव पारित किया जाता है और पाकिस्तान का नाम दिया जाता है। तो ये भी पूछा जाता है कि किस वर्ष जो है मुस्लिम लीग ने जो है वो पाकिस्तान का नाम प्रस्तावित किया था। तो 1940 का जो लाहौर अधिवेशन था उस लाहौर अधिवेशन में ये नाम प्रस्तावित किया गया था 1940 के।
फिर है भारत सरकार अधिनियम 1935 के बारे में किसने कहा यह बंधन एक नया चार्टर था? तो देखो ये बोला जाता है आपका जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। जवाहरलाल नेहरू ने ये चीज़ बोला था कि जो 1935 का अधिनियम है ये आपका बंधन का एक नया चार्टर है और इसमें जो है कोई भी प्रस्तावना नहीं था। ठीक है, 1935 के अधिनियम में कोई प्रस्तावना नहीं था, तो ये प्रस्तावना विहीन अधिनियम भी माना जाता है, कोई प्रस्तावना नहीं था। और अगर बात करें 1935 के अधिनियम के बारे में तो इसमें आपको मालूम है कि प्रांतीय स्वायत्तता दी गई थी। पहले जो प्रांतीय द्वैत शासन लागू था वो समाप्त कर दिया गया था, प्रांतीय स्वायत्तता दी गई। फिर एक जो है आपका सुप्रीम कोर्ट का स्थापना किया गया। फिर इसी एक्ट के बाद क्या होता है, बिहार जो है वो उड़ीसा से अलग होता है, उड़ीसा अलग हो जाता है बिहार से, ये चीज़ हुआ था। उसके बाद फिर बर्मा जो है वो भारत से अलग होता है 1935 के एक्ट के बाद ही। ठीक है, आगे देखते हैं। पूछा जा रहा है नमक सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के गिरफ्तार किए जाने के बाद आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो देखो आंदोलन का नेतृत्व जो है काफ़ी सारे लोगों ने मिल के किया था, लेकिन यहाँ पे जो है सरोजिनी नायडू का नाम ज़्यादा आता है। सरोजिनी नायडू ने क्या किया था, इन्होंने जो धरासना साल्ट मिल्क था, मतलब साल्ट सेंटर था जहाँ पे कारखाना था नमक का, वहाँ पे इन्होंने जो है अटैक किया और लगभग पंद्रह सौ से पच्चीस सौ लोगों के साथ जो है इन्होंने अटैक किया था धरासना पे, और वहाँ पे इन्होंने आंदोलन का नेतृत्व प्रदान किया। इसलिए बोला जाता है कि सरोजिनी नायडू ने जो है गांधी जी के बाद आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया था। इसके अलावा जब गांधी जी गिरफ्तार हो जाते हैं तो जो कांग्रेस समिति थी उसके द्वारा जो है कई सारे चीज़ें बता बोली गई, जैसे कि हम लोग जो है टैक्स नहीं देंगे, टैक्स नहीं देने की बात की गई। उसके बाद उन्होंने बोला कि ना ही हम लोग जो है चौकीदारी कर देंगे और ना ही जो वन कानून है उसका भी हम लोग उल्लंघन करेंगे। तो मतलब एक तरीके से कांग्रेस के लोग और सरोजिनी नायडू ने जो है आंदोलन का नेतृत्व प्रदान किया था। आगे किस युग में किस युग में मनुष्य ने अस्थायी जीवन जीना प्रारंभ किया? पूरा पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, ताम्र पाषाण युग या नव पाषाण युग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका नव पाषाण युग। नव पाषाण युग में क्या होता है कि मानव जो है वो अस्थायी जीवन जीने लगता है और इसी टाइम में अस्थायी जीवन क्यों जीने लगता है? क्योंकि इस टाइम में जो है वो कृषि का विकास हो जाता है। ठीक है, कृषि का, पहिए का, ये सारा जो है विकास हो जाने के कारण जो है मानव अस्थायी रूप से निवास करने लगता है। आगे मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, राजगृह या चंपा? तो आपको मालूम होगा कि मगध की जो प्रारंभिक राजधानी है वो आपका राजगृह है और जो प्रारंभिक वंश माना जाता है वो आपका हर्यक वंश माना जाता है। ये भी पूछ लिया जाता है कि जो राजगृह है, राजगृह की स्थापना जो है किसने किया था? तो याद रखिएगा इसका स्थापना जो है वो बिंबिसार के द्वारा किया गया था। बिंबिसार, देखो दो नाम होता है, एक है बिंबिसार, एक है बिंदुसार। जो बिंबिसार है वो आपका हर्यक वंश का है और जो बिंदुसार था वो आपका किसमें था? मौर्य वंश में था, मौर्य वंश में बिंदुसार है। ठीक, तो वो से कंफ्यूज नहीं होना है। अच्छा, मगध की राजधानी के बारे में भी है कि मगध की जो राजधानी है सबसे पहले तो आपका राजगृह में है, फिर जो उदयन है वो जो है पाटलिपुत्रा की स्थापना करता है और राजधानी जो है पाटलिपुत्रा चला जाता है। पाटलिपुत्रा के बाद क्या है कि जब आपका शिशुनाग वंश आता है तो शिशुनाग वंश के द्वारा मतलब शिशुनाग के द्वारा जो है वो राजधानी को लेकर चला जाता है वैशाली में। ठीक है, वैशाली राजधानी हो जाती है। और उसके बाद फिर जब उसका बेटा आता है कालाशोक, तो वो क्या करता है कि राजधानी को वापस से जो है वो आपका पाटलिपुत्रा ले आता है, पाटलिपुत्रा ले आता है। तो इस तरीके से जो है मतलब मगध की राजधानी राजगिर, राजगिर के बाद फिर पाटलिपुत्रा उदयन ने स्थापना की, फिर जो है वैशाली जाता है जब शिशुनाग ने उसे राजधानी को पाटलिपुत्रा से वैशाली ले गया, फिर उसका बेटा जो होता है कालाशोक वो क्या करता है वैशाली से वापस राजधानी को जो है वो पाटलिपुत्रा शिफ्ट करता है। तो इस तरीके से जो है राजधानी का क्रम मगध में देखा जाता है। आगे कि हुनों का पहला आक्रमण निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक के दौरान हुआ था? देखो हुनों जो है वो एक बर्बर जनजाति थे, तो जब इनके द्वारा भारत पे आक्रमण किया जाता है उस टाइम जो है भारत में कौन था, मतलब गुप्त वंश का जो शासक था वो आपका कुमारगुप्त था। कुमारगुप्त का अगर टाइम पीरियड देखें तो 415 से 454 तक था और इसी काल में जो है पहला आक्रमण देखने को मिलता है। और इसे रोकने का जो काम करता है वो स्कंदगुप्त के द्वारा किया जाता है। स्कंदगुप्त कौन था? तो कुमारगुप्त का जो बेटा था उसी ने जो है वो हुनों को आक्रमण को रोका था। और बाद में जब स्कंदगुप्त राजा बनता है तो इस टाइम जो है और भी हुन का आक्रमण बढ़ जाता है, लेकिन अंततः जो है स्कंदगुप्त जो है वो भी एक तरीके से सफल रहता है हुनों के आक्रमण को रोकने में। कुमारगुप्त के बारे में मालूम हुआ कि इसने जो है आपका नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी। आगे हर्षवर्धन के प्रशासन के बारे में गलत कथन का चयन करें तो देखो हर्षवर्धन के काल में जो है वो गुलामी नहीं था, ये सही है। उस, उसकी राजधानी कन्नौज थी, ये भी सही है। सती प्रथा प्रचलित नहीं थी, ये गलत है। सती प्रथा जो है वो उस टाइम प्रचलित थी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और हर्षवर्धन के काल में ही मालूम है कि कौन आया था, तो हुएन सांग जो है वो हर्षवर्धन के काल में ही आया था, चीनी यात्री हुएन सांग। देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे है प्रश्न नंबर 25, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में किसने, एक मिनट, निम्नलिखित में किसने सबसे पहले अपने शासकों के उत्कीर्ण सिक्कों को जारी किया था? गुप्त, पांड्या, सातवाहन या राष्ट्रकूट या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखो सबसे पहले जो अपने शासकों के उत्कीर्ण सिक्कों को जारी करने का श्रेय जो है वो सातवाहन वंश को जाता है। सातवाहन की जो भी सिक्के हैं उनके ऊपर क्या है कि दो चीज़ें कॉमन लिखी हुई होती है, एक तो सातकर्णी, सातकर्णी उनके सिक्कों पे लिखा हुआ रहता था, और दूसरा जो है पुलवामी, ये जो है सातवाहन वंश के जो सिक्के थे उन पे लिखा हुआ होता था, और जिससे कि पता चलता था कि वो अपने पूर्ववर्ती जो राजा थे उनके सिक्के चलाते थे। और सातवाहन वंश के अगर सिक्कों की बात करें तो उनके जो सिक्के थे वो चांदी, तांबा चांदी, तांबा, सीसा और प्रोटीन का बना हुआ था। सीसा और प्रोटीन प्रोटीन के ये बने हुए होते थे। इनमें जो है आपको सोने के सिक्के नहीं देखने को मिलेंगे। तो अगर कहीं भी आपको सोना लिखा हो तो आप उसे गलत मान लेना कि सोना का सिक्का जो है वो आपको सातवाहन वंश में नहीं देखने को मिलेगा। सोना का सिक्का जो है सबसे पहले कौन चलाया था? तो ग्रीक यूनान के टाइम में चलाया गया था। और ग्रीक के यूनान में ही क्या होता है कि वो क्लियर पता चलने लगता है कि कौन सा सिक्का जो है वो किस राजा का था। हर एक राजा के सिक्के की पहचान जो है वो ग्रीक यूनान के सिक्कों में मिल जाती है। ठीक, तो अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा पहले जो है सोने के सिक्के किसने जारी किए तो ग्रीक यूनानी ने, और सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किसने जारी किए तो वो आपका फिर गुप्त वंश हो जाएगा, उसमें जारी किया गया था। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कलिंग के राजा खारवेल का संबंध किससे है? रथभोजक वंश, चेदी वंश, चेर वंश या उपरोक्त में से कोई नहीं है, एक से अधिक। तो याद रखिएगा जो कलिंग के राजा खारवेल थे उनका संबंध जो है चेदी वंश से था। चेदी वंश का ही जो दूसरा नाम है वो आपको देखने को मिलता है महामेघवाहन, मेघवाहन वंश, महामेघवाहन वंश के नाम से ये देखने को मिलता है। ठीक, तो ये आप याद रखिए, ये पूछ लिया जाता है। और आपको मालूम होगा कि कलिंग की जो राजा खारवेल है इनसे संबंधित एक जो हम लोग अभिलेख भी देखते हैं, हाथी गुफा अभिलेख या फिर हाथी गुफा अभिलेख, ये किसे इसका संबंध है? तो ये जो है राजा खारवेल से है। और इसी को क्या बोला जाता है? तिथि रहित अभिलेख भी बोला जाता है। और इसी अभिलेख में जो है सबसे पहले भारतवर्ष का जिक्र किया गया था हाथी गुफा अभिलेख में, तो ये याद रखिएगा। आगे है, निम्नलिखित में किस चोल राजा ने श्रीलंका के ऊपरी उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त की थी? तो राजराज प्रथम जो था उसने जो है सबसे पहले श्रीलंका के उत्तरी भाग पे विजय प्राप्त किया था। किसने? राजराज प्रथम ने। और उसके बाद क्या है कि राजेंद्र प्रथम की अगर बात करें तो राजेंद्र प्रथम ने जो है यह गंगा के पार जो है बंगाल पे आक्रमण किया था। और इसने फिर बाद में जो है गंगे कोड चोलापुरम नामक उपाधि भी लिया था, गंगे कोड चोलापुरम, ये उपाधि जो है इसने धारण की थी। राजराजेश्वर जो राजराज प्रथम है इसने एक मंदिर भी बनाया था जिसे राजराजेश्वर मंदिर कहा जाता है। राजराजेश्वर मंदिर ये जो है राजराज प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन सा बौद्ध धर्म और बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बीच समान नहीं है? आत्मा का अस्तित्व, अहिंसा, वेदों की उदासीनता या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए आत्मा का अस्तित्व के मुद्दे पे जो है बौद्ध धर्म और जैन धर्म में थोड़ी सी असमानता मिलती है। क्या होता है कि जो जैन धर्म है उनका कहना था कि हर एक जितने भी जीव हैं उन सब में जो है आत्मा है और इसलिए ये लोग जो है वो पूर्णतः अहिंसावादी थे।
और ये अपने मुख पे जो है एक कपड़ा भी बांधते थे इसी कारण, ताकि जो है कोई भी जीव उनके मुख में ना चला जाए, या फिर खेती को भी ये लोग उचित नहीं मानते थे क्योंकि उससे जो है किसी जीव का हनन हो सकता है। तो जैन धर्म को जो है वो आत्मा का विश्वास था, जबकि बौद्ध धर्म जो है आत्मा के ऊपर ज़्यादा विश्वास नहीं करता था। तो ये जो है सबसे बड़ा डिफरेंस माना जाता है। जबकि अहिंसा और वेदों की उदासीनता, ये इन दोनों मुद्दों पे जो है बौद्ध धर्म और जैन धर्म जो है एक समान थे। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पूछा जा रहा है कि सिख गुरु ने पिछले गुरुओं के सभी कार्यों को एकत्र किया और उसे छंदों के रूप में निर्देशित किया था। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव जो सिखों के पांचवें गुरु हुए गुरु अर्जुन देव, उन्हीं के द्वारा जो है सबसे पहले गुरु ग्रंथ के जो है वो शुरुआत की गई थी अर्जुन देव के द्वारा, उन्हीं के द्वारा ये संकलित करने का कार्य किया गया था। और अगर बात करें गुरु हरगोबिंद की, तो ये जो है छठे गुरु थे और इन्होंने ही जो है वो अकाल तख्त की स्थापना की थी। गुरु हरगोबिंद के बाद गुरु हर राय आते हैं, गुरु हर के बाद जो है गुरु हरकिशन आते हैं, तो ये जो है आठवें गुरु हो जाएंगे गुरु हरकिशन। फिर गुरु रामदास जो है ये तीसरे गुरु हैं, इनके द्वारा क्या किया गया था, हिंदुओं से अलग प्रथा की शुरुआत इन्होंने की थी। कई सारी प्रथाएं की थी, उसमें एक विवाह प्रथा था जिसे लवन के नाम से जाना जाता था। फिर गुरु गोविंद सिंह जो है, गुरु गोविंद सिंह ये सिखों के दसवें गुरु थे और इन्हीं के द्वारा जो है वो अंतिम रूप से गुरु ग्रंथ साहिब को संकलित किया गया है। तो अंतिम रूप से करने का काम जो है वो गुरु गोविंद सिंह का है। जबकि अगर बोला जाए कि सबसे पहले किसने ये किया था एकत्र करने का और छंदों में रूप देने का, तो गुरु अर्जुन देव के द्वारा। आगे निम्नलिखित में से किस पुर्तगाली यात्री ने विजयनगर की राजधानी की तुलना रोम से की है? ऑप्शन है अफगानी Nikitin, Domingo Paes, Niccolo Conti, Colin Mackenzie या उपरोक्त में से एक से अधिक। तो याद रखिएगा इसका जो सही आंसर है वो है आपका Domingo Paes, option number B. और ये जो है कब आया था, ये ये जो विजयनगर साम्राज्य के टाइम में आया था, कृष्ण राजा कृष्णदेव राय के टाइम में, कृष्णदेव राय के टाइम में ये आया था। और इसने जो है विजयनगर की तुलना किससे की है, रोम से की थी। देखते आगे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन सा राज्य तीन देशों के साथ सीमा रेखा नहीं बनाता है। तो देखिए अगर बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश से एक तरफ आपका भूटान से बाउंड्री लगा रहा है, दूसरी तरफ ये जो है तिब्बत से, इस, तिब्बत नहीं भूटान से लग रहा है, फिर चीन से लग रहा है और म्यांमार से लग रहा है। तो तीन कंट्री से जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश का बाउंड्री लगता। सिक्किम की बात करें तो एक तरफ नेपाल, दूसरी तरफ भूटान, नेपाल, भूटान और चीन, <clears throat> ये तीन जो है बाउंड्री है इसका सिक्किम का लगता है। पश्चिम बंगाल की भी अगर बात करें तो एक बाउंड्री तो आपका भूटान से लग रहा है, भूटान से, नेपाल से और बांग्लादेश से, तो तीन कंट्री से पश्चिम बंगाल का भी होता है। वहीं मिजोरम जो है वो आपका नागालैंड, मिजोरम किसे मिजोरम, हाँ मिजोरम नहीं, मणिपुर जो है नागालैंड से लगता है। मिजोरम क्या है कि आपका एक तरफ म्यांमार से लग रहा है और दूसरी तरफ जो है ये बांग्लादेश से लगता है, ठीक है। तो म्यांमार और बांग्लादेश से, तो दो कंट्री से मिजोरम का बाउंड्री लगता है, बाकी जो है वो उनका जो बाउंड्री है वो तीन देशों से लगता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। आगे मुखौटा नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? अरुणाचल, मणिपुर, ओडिशा या राजस्थान या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा मुखौटा जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश का लोक नृत्य है। अगर बात करें मणिपुर की, तो मणिपुर का एक फेमस है मणिपुरी नृत्य, मणिपुरी नृत्य जो फेमस है। इसके अलावा जो है वहाँ एक नृत्य होता है लाई हरोबा, लाई हरोबा तो एक नृत्य है मणिपुर का, ये भी काफ़ी फेमस है। फिर राजस्थान का मालूम हो कि घूमर नृत्य जो है वो राजस्थान का फेमस है। ओडिशा का एक तो आपका ओडिसी नृत्य करके है वो यहाँ पे फेमस है। फिर एक छऊ नृत्य जो है, छऊ नृत्य वो क्या है ओडिशा, झारखंड और पश्चिम बंगाल इन तीनों क्षेत्रों में देखा जाता है। तो यहाँ पे थर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं थर्टी थ्री पूछा जरा बिहार विभूति के नाम से किसे जाना जाता है? तो याद रखिएगा बिहार बिहार विभूति जो है वो किसे जाना जाता है? अनुग्रह नारायण सिंह को, अनुग्रह नारायण सिंह ये बिहार बिहार विभूति है, जबकि श्री कृष्ण सिंह को जो है वो बिहार केसरी के नाम से जाना जाता, बिहार केसरी श्री कृष्ण सिंह, ठीक। और जयप्रकाश नारायण की बात करें तो जयप्रकाश नारायण को जो है मालूम ही होगा लोकनायक के नाम से जाना जाता है, लोकनायक। और एक और होता है जननायक, क्या होता है? जननायक। तो जननायक के नाम से जो है वो जाना जाता है कर्पूरी ठाकुर को, कर्पूरी ठाकुर ये जननायक के नाम से जाने जाते हैं। फिर अगर बात करें राजेंद्र प्रसाद की, तो राजेंद्र प्रसाद को जो है आज़ाद शत्रु बोला जाता है, आज़ाद शत्रु। और ये आज़ाद शत्रु का नाम राजेंद्र प्रसाद को किन किन दिया था? तो महात्मा गांधी के द्वारा ये नाम दिया गया था। तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे है चैत्य भूमि किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? तो चैत्य भूमि जो समाधि स्थल है वो है आपका वीर राम भीमराव अंबेडकर की, भीमराव अंबेडकर का समाधि स्थल चैत्य भूमि के नाम से जाना जाता है। वहीं अगर बात करें चौधरी चरण सिंह की, तो इनकी जो समाधि स्थल है उसे बोला जाता है किसान घाट, किसान घाट। और मालूम ही होगा महात्मा गांधी का जो समाधि स्थल है उसे बोला जाता है राजघाट, राजघाट। फिर जगजीवन राम की अगर बात करें तो जगजीवन राम का जो समाधि स्थल है उसे जाना जाता है समता स्थल के रूप में, समता स्थल। और मालूम होगा इंदिरा गांधी का जो समाधि स्थल है वो जो है शक्ति स्थल के नाम से जाना जाता है, इंदिरा गांधी का शक्ति स्थल। और जो राजीव गांधी है उनकी जो समाधि स्थल है उसे वीरभूमि के नाम से जाना जाता है, ठीक। वीरभूमि अगर पूछा जाए तो याद रखिएगा वो राजीव गांधी का वीरभूमि।
देखते आगे, पूछा जा रहा है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जनेवा, वियना, पेरिस, नैरोबी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा जो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है इसे यूएनईपी भी बोलते हैं, UNEP, United Nation Environment Programme. तो इसका जो मुख्यालय है वो आपको नैरोबी में देखने को मिलेगा। और अगर पूछा जाए इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसका स्थापना जो है पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ है। और आपको मालूम होगा कि पाँच जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो आपका मनाया जाता है पाँच जून को। आगे पूछा जा रहा है कि कृष्ण क्रांति किससे संबंधित है? कृष्ण क्रांति या फिर इसी को बोला जाता है ब्लैक रिवोल्यूशन। तो ब्लैक रिवोल्यूशन का संबंध जो है ये आपका कोयला, पेट्रोलियम, रासायनिक उर्वरक संस्थान या तिलहन। तो सही आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम उत्पादन। पेट्रोलियम उत्पादन का जो संबंध है वो आपका कहलाता है कृष्ण कला क्रांति। जबकि अगर बात करें तिलहन की, तो तिलहन जो है वो आपका कहलाता है पीली क्रांति। क्या कहलाता है? पीली क्रांति। उसके बाद उर्वरक की बात करें तो उर्वरक से रिलेटेड जो क्रांति का नाम दिया गया वो होता है आपका भूरी क्रांति। तो ये सारे कुछ महत्वपूर्ण था। इसके अलावा आपको मालूम ही होगा कि जो हरित क्रांति है वो खाद्यान्न से रिलेटेड होता है। श्वेत क्रांति की अगर बात करें तो अंडा से जो रिलेटेड है वो आपका श्वेत क्रांति, देखो एक श्वेत क्रांति नहीं, अंडा से जो रिलेटेड होता है वो आपका कहलाता है रजत, रजत क्रांति। और जो मिल्क से रिलेटेड है वो आपका कहलाएगा श्वेत क्रांति। ठीक है, श्वेत क्रांति मिल्क और अंडा का रजत क्रांति। आगे किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल दिया गया था? तो याद रखिएगा सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में जो है वो आपका चिपको आंदोलन को बल दिया गया था। और ये घटना कहाँ से संबंधित है? तो ये आपका जो है उत्तराखंड से संबंधित है। वहाँ पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए चिपको आंदोलन चलाया गया था। और हम मेघा पाटकर की अगर बात करें तो इनका संबंध जो है वो नर्मदा बचाओ से है, नर्मदा बचाओ। अगर बात करें अमृता देवी बिश्नोई की तो ये भी जो है एक तरीके के चिपको आंदोलन से संबंधित थे। देखिए अमृता देवी बिश्नोई जो है ये 1730 में क्या होता है, 1730-31 में राजस्थान का एक क्षेत्र है खेजड़ी, ठीक है, वहाँ पे उस क्षेत्र में जो जोधपुर के राजा के अंतर्गत आता था, तो राजा के द्वारा खेजड़ी के जो पेड़ था उस पेड़ को काटने के लिए भेजा जाता है। तो अमृता देवी बिश्नोई और इनके साथ जो है लगभग 360 से अधिक महिलाओं के द्वारा जो है इस क्षेत्र में इस पेड़ की रक्षा की जाती है और उसी टाइम जो है ये लोग मारे जाते हैं। तो लगभग 360 से अधिक लोग जो है वो खेजड़ी के पेड़ की रक्षा करने के दौरान मारे जाते हैं। और इसी कॉन्सेप्ट को जो है अपनाते हुए फिर चिपको आंदोलन किया गया था आपका। कहाँ किया गया था? तो उत्तराखंड के चमोली में किया गया था। और ये जो हुआ है चिपको आंदोलन, ये आपका 1973 में हुआ है, ठीक है। तो चिपको आंदोलन 1973 में हुआ और ये कॉन्सेप्ट जो है चिपको आंदोलन का, ये अमृता देवी बिश्नोई का जो प्रयास था खेजड़ी के पेड़ बचाने का, उससे संबंधित है, ठीक है। तो याद रखिएगा सुंदरलाल बहुगुणा जो है ये चिपको आंदोलन के प्रवक्ता थे, लेकिन इसी टाइप का एक और जो है अमृता देवी बिश्नोई ने भी चिपको आंदोलन किया था 1730 ईस्वी में।
आगे शिक्षा के संबंध में समाजीकरण से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन है सामाजिक मानदंडों को सदैव अनुपालन करना, अपने सामाजिक मानदंड बनाना, समाज में बड़ों का सम्मान करना, सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन करना। तो देखिए ऐसे तो शिक्षा के संबंध में बोला जा रहा है तो अपना सामाजिक मापदंड बनाना ये तो आपका गलत हो जाएगा। सामाजिक मानदंडों का सदैव अनुपालन करना ये भी एक चीज़ है। फिर समाज में बड़ों का सम्मान करना ये भी है। सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन ये सभी है। और यहाँ चूंकि ऑप्शन में दिया हुआ है उपरोक्त में एक से अधिक, तो इसका सही आंसर आपका ई नंबर हो जाएगा। आगे है डिसलेक्सिया मुख्यतः किसकी समस्या के साथ संबंधित है? तो याद रखिएगा डिसलेक्सिया में जो है पढ़ने की समस्या होती है, पढ़ने की समस्या आ जाती है। इससे जो बच्चे ग्रसित होते हैं वो पढ़ नहीं पाते और बच्चों का जो शब्द है उसका उच्चारण जो है वो उल्टा उच्चारण ये करते हैं, उल्टा उच्चारण करता है इस स्थिति में। फिर एक शिक्षक पढ़ाते समय श्रव्य दृश्य सामग्रियों एवं शारीरिक गतिविधियों का प्रयोग करता है, क्योंकि ऐसे में क्या है कि अधिगम वृद्धि में अधिकतम इंद्रियों का उपयोग करते हैं, जिससे जो है बच्चे वो अधिक रूप से वो चीज़ों को ग्रहण कर पाते हैं। आगे वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन है? प्रवीण सिन्हा, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, संजय कुमार मिश्रा या यशवर्धन कुमार सिन्हा। तो याद रखिएगा जो अभी वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं वो आपके प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगर बात करें यशवर्धन कुमार सिन्हा की, तो ये कौन है? तो ये हमारे मुख्य सूचना आयुक्त हैं। मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा है। और संजय कुमार मिश्रा कौन है? तो ये जो है प्रवर्तन निदेशालय के अभी अध्यक्ष हैं, ईडी के संजय कुमार मिश्रा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर में तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला अधिकारी कौन है? तो वो शिवा चौहान है। शिवा चौहान को हाल ही में जो है सियाचिन ग्लेशियर में पोस्टेड किया गया, वो पहली महिला अधिकारी बन गई हैं। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है अस्सीवें वार्षिक गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 में तेलुगु फिल्म आरआरआर के गीत नाटू नाटू ने सबसे मूल गीत का पुरस्कार जीता। इस गीत के जो है वो गीतकार कौन है? तो याद रखिएगा इस गीत के जो गीतकार हैं वो आपके चंद्र बोसु हैं। कौन? चंद्र बोस। और संगीतकार कौन है? तो संगीतकार जो है वो एम एम किरवानी है। ये संगीतकार एम एम किरवानी है। देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है 44, पूछा जा रहा है निम्न निम्न में से किस देश की केंद्रीय बैंक के साथ आरबीआई ने दिसंबर 2022 में मुद्रा स्वैप समझौता पर हस्ताक्षर किया था? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा मालदीव। मालदीव के द्वारा जो है ये समझौता किया जाता है। कब? दिसंबर 2022 में। कौन सा? तो करेंसी स्वैप का। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि दिसंबर 2023 में भारत के किस मेट्रो रेल कॉरपोरेशन को जापान दूतावास के द्वारा प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया था?
ये दिसंबर 2023 तो नहीं होगा पहला, ये आपका हो जाएगा दिसंबर 2022 होगा। ठीक है, दिसंबर 2022 में किस मेट्रो रेल कॉरपोरेशन को, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा दिल्ली मेट्रो। दिल्ली मेट्रो को जो है जापान के द्वारा जो है वो एक प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है। आगे संचार प्रणाली में वाल्व का क्या कार्य है? ऑप्शन है रक्त के बैक फ्लो को रोकने के लिए, रक्तचाप को नियंत्रित करने के लिए, ऑक्सीजन का परिवहन करना, गोनेडोट्रॉपिक हार्मोन के लिए, या उपरोक्त में से एक से अधिक। तो देखो इसका सही आंसर हो जाएगा रक्त के बैक फ्लो को रोकने में जो है वो ये संचार प्रणाली में वाल्व जो होता है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये इसका आंसर हो जाएगा आपका रक्त के बैक फ्लो को रोकने के लिए। एक्चुअली में ये करता क्या, वाल्व का यूज क्या होता है कि ये रक्तचाप में जो है वो उसका सही डायरेक्शन में, में फ्लो हो ब्लड, उसको ये देखने का काम करता है। और ये क्या करता है कि रक्त की गति की प्रक्रिया में जो है वो ये बल्ब खुलेगा और बंद होगा। जैसे मान लो कोई वाल्व होता है, ठीक है, वाल्व क्या है कि जब ब्लड आ रहा है तो ब्लड का प्रेशर बढ़ रहा है तो ये खुल रहा है और फिर ब्लड इसके अंदर आ जा रहा है, हार्ट के अंदर आ जा रहा है। फिर जब जो है अगर ये बंद ना हो, ठीक है, ये बल्ब बंद ना हो तो ये ब्लड क्या होगा कि बल्ब नहीं होने के कारण ये पीछे की ओर चला जाएगा। ठीक है, तो उसी को ये रोकने का काम करता है वाल्व। ये क्या करता है, ये जब बंद हो जाता है तो हार्ट में अगर एक बार ब्लड चला जाए और फिर जब वाल्व सिकुड़ता है, मतलब जब हार्ट आपका जो है वो सिकुड़न उसमें आता है तो ये ब्लड जो बाहर ना जाए उसको रोकने के लिए ये काम करता है। ठीक, तो याद रखिएगा रक्त के बैक फ्लो को रोकने में जो है वाल्व काम करता है। आगे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन गुर्दे द्वारा उत्सर्जित पानी को नियंत्रित करता है? तो गुर्दे के द्वारा जो पानी की मात्रा है उसको नियंत्रित करने का जो काम करता है उत्सर्जित पानी की मात्रा को, वो करता है आपका A D J, A D H, A D H के द्वारा किया जाता है, एंड एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन। ये क्या करता है, ये पहले तो ये एक तरीके का हार्मोन है, ठीक, और ये निकलता कहाँ से, तो ये आपका पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलता है। और ये क्या करता है, किडनी के द्वारा जो भी पानी की मात्रा है जो उत्सर्जित हो रहा है उसको निकालने का काम जो है इसके द्वारा होता है। ठीक है, और ये इसी के कारण क्या है कि ये फिल्टर करता है तो पानी, ये जो मूत्र है वो उसका रंग या फिर उसकी जो मात्रा है वो पतला और मोटा, ये सारा जो है एडीएच के ऊपर डिपेंड करता है। आगे कि कौन सा गुर्दे की पथरी का एक समान कारण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका निर्जलीकरण। सिंपल है कि अगर आप कम पानी पीते हैं तो आपका बॉडी जो है हाइड्रेटेड नहीं रहेगा तो वैसे में निर्जलीकरण के कारण जो है जो खनिज लवण है वो जाके जमे हो जाते हैं किडनी वगैरह में, तो उसी को बोलते हैं पथरी। और ये पथरी होता क्या है, ये आपका कैल्शियम ऑक्सीलेट होता है, कैल्शियम ऑक्सीलेट नामक का जो है ये पदार्थ होता है, ठीक। तो याद रखिएगा पथरी क्या होता है, कैल्शियम ऑक्सीलेट होता है और ये होता है किसके कारण, निर्जलीकरण के कारण। आगे पूछा जा रहा है कौन सा पादप हार्मोन मुख्यतः बीजों के अंकुरण में भाग लेता है, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन, ऑक्सीन या एब्सिसिक एसिड। तो याद रखिएगा जो जिब्रेलिन होता है, जिब्रेलिन जो है वो बीजों के अंकुरण में भाग लेता है। और वहीं अगर बात करें ऑक्सीन की, तो ऑक्सीन क्या करता है, ये पौधे की वृद्धि में हेल्प करता है और ये पौधे की ज़्यादातर ऊपरी भाग में पाया जाता है, ठीक है, पौधे के ऊपरी भाग में पाया जाता है और वृद्धि में हेल्प करता है। ये क्या करता है, फसलों को गिरने से भी बचाता है और जो पत्ते हैं उनको भी गिरने से रोकता है। साथ ही ऑक्सीन क्या करता है, जो खरपतवार है उन्हें भी जो है नष्ट करने का काम करता है, खरपतवार को नष्ट करने का काम करता है। अगर वही हम बात करें साइटोकाइनिन की, तो साइटोकाइनिन क्या करता है, ये जो है वो आर ए आरएनए और डीएनए इसे बनाने में हेल्प करता है। साथ ही ये प्रोटीन के संश्लेषण में भी साइटोकाइनिन जो है हेल्प करता है। तो याद रखिएगा आरएनए डीएनए के बनाने में हेल्प करेगा और प्रोटीन बनाने में हेल्प करेगा साइटोकाइनिन। फिर अगर बात करें एब्सिसिक एसिड की, तो एब्सिसिक एसिड इसे वृद्धि रोधक हार्मोन भी बोला जाता है। वृद्धि रोधक ये क्या करता है कि जो बीज है उन्हें सुषुप्तावस्था में लाने का काम करता है, ठीक है, ये वृद्धि रोधक आपका हार्मोन है। आगे है ईईजी किसके कार्य को रिकॉर्ड करने के लिए उपयोग किया जाता है, तो याद रखिएगा ईईजी जो है वो आपका ब्रेन को का जो एक्टिविटी है उसे मॉनिटर करता है। और ईईजी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम। इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम जो है ईईजी का हो गया। और इसी टाइप से एक होता है ईसीजी। ईसीजी क्या होता है, वो इलेक्ट्रोकार्डियो, इलेक्ट्रोकार्डियो डायग्राम होता है और ये जो हमारी हार्ट के एक्टिविटी को देखता है। आगे पूछा जा रहा है आँख किस रंग के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील होता है, तो याद रखिएगा जो हमारे आइज हैं वो जो पीला और हरा इन दो रंगों के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील माना जाता है। और देखिए हमारी जो आइज है उसमें दो चीज़ें होता है, एक होता है कोन्स और एक होता है रॉड, ठीक है। कोन और रॉड ये दो चीज़ें जो है वो हमारे आइज में पाया जाता है। जो कोन का काम होता है वो रंगों को डिफाइन करना कि कौन सा वस्तु जो है किस कलर का है वो डिफाइन करने का काम आपका कोन करता है। जबकि जो रॉड होता है, रॉड क्या करता है, जो लाइट की तीव्रता है, प्रकाश की तीव्रता है, उसे जो है कंट्रोल करने का काम जो है ये आपका करता है रॉड।
आगे पूछा जा रहा है मलेरिया का इलाज क्या है? एंटीबायोटिक्स, एंटीफंगल, एंटीवायरल या एंटीसेप्टिक। तो देखिए एंटीबायोटिक, एंटीफंगल ये सारे जो है उसका यूज़ नहीं होता मलेरिया में। एक्चुअली मलेरिया क्या है, ये आपका प्रोटोजोआ के कारण होने वाला है, प्रोटोजोआ के कारण होने वाला रोग है, है ना। और एंटीवायरल ये वायरस में, बैक्टीरिया में और फंगस में, तो ये सारे अलग अलग काम के लिए है। तो ये जो मलेरिया के इलाज के लिए यूज़ नहीं होते। मलेरिया के इलाज में एक चीज़ जो यूज होता है वो आपका होता है कुनैन। कुनैन का छाल बोला जाता है या कुनैन का जो दवा होता है वो आपका जो है मलेरिया के इलाज में यूज होता है। एक दवा होता है क्लोरोक्विक, क्लोरोक्विक ये जो है मलेरिया के जो रोगी होते हैं उन्हें दिया जाता है, क्लोरोक्विक या क्लोरोक्विक इस टाइप का यूज होता है। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है पायरिडॉक्सिन निम्न में से किस विटामिन का रासायनिक नाम है? ऑप्शन है vitamin B three, B five, B six, B seven या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा विटामिन बी सिक्स का जो रासायनिक नाम है वो आपका होता है पायरोडॉक्सिन, ठीक है। पायरोडॉक्सिन किसका है? तो विटामिन बी सिक्स का। और विटामिन बी सिक्स की कमी से जो है वो कौन, कौन सा रोग होता है? तो एक तो आपका एनीमिया हो गया, ठीक, एनीमिया, विटामिन बी सिक्स यहाँ है आपका ऑप्शन नंबर सी। हाँ, तो एक आपका एनीमिया होता है विटामिन बी सिक्स की कमी से, और दूसरा जो है त्वचा रोग, ये दो जो है एनीमिया बोला जाता है विटामिन बी सिक्स के कमी से होता है। वहीं अगर बात करें यहाँ पे कौन सा है, विटामिन बी, बी थ्री है। अगर विटामिन बी थ्री की बात करें तो विटामिन बी थ्री होता है हमारा निकोटिनामाइड, या फिर इसी को हम लोग बोलते हैं नियासिन भी बोलते हैं, ठीक है, निकोटिनामाइड या नियासिन, वो आपका विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। और इसके कारण जो आपको रोग होता है वो होता है पेलेग्रा। पेलेग्रा जो है वो विटामिन बी थ्री के कारण होने वाला रोग है। एक फोर डी सिंड्रोम रोग जो है वो भी विटामिन बी थ्री के कमी से होता है। फिर विटामिन बी फाइव की अगर बात करें तो वो होता है पेंटो, पेंटोनिक एसिड, पेंटोथेनिक एसिड, वो क्या है, ये विटामिन बी फाइव का नाम हो गया। और इसकी कमी से जो है वो बाल सफ़ेद होना या मंद बुद्धि, ये सारे लक्षण देखने को मिलते हैं। विटामिन बी सेवन की अगर बात करें तो बी सेवन जो है आपका बायोटीन होता है, बायोटीन। और इसकी कमी से जो है लकवा मारने के चांसेस है और बालों का गिरना, ये सारा होता है। देखते हैं आगे, पूछा जा रहा है प्रकाश संश्लेषण में केल्विन चक्र का प्राथमिक कार्य क्या है? ऑप्शन है एटीपी और एन N A D P H का उत्पादन करने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बनिक यौगिकों में बदलने के लिए, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो याद रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बनिक यौगिक में बदलने का जो काम है वो आपका केल्विन चक्र के अंतर्गत होता है। और केल्विन चक्र होता क्या है, तो ये प्रकाश संश्लेषण का जो है वो सेकेंड स्टेज होता है, सेकेंड स्टेज जिसमें कि कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बदल जाता है और फिर ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यूज हो जाता है किसमें, तो आपका ग्लूकोज बनाने में यूज होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का यूज किसमें हो रहा है, तो कार्बनिक यौगिक में अर्थात ग्लूकोज बनाने में C six H twelve O six बनाने में यूज हो जाता है। देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे पूछा जा रहा है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग कितना होता है, तो याद रखिएगा विद्युत चुंबकीय जो तरंग है उनका जो वेग होता है वो होता है थ्री इंटू टेन के पावर एट, थ्री इंटू एक मिनट, तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग कितना होता है, थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये आपका विद्युत तरंग, तरंग का वेग होता है। देखते हैं अगले प्रश्न को। अच्छा, एक का अगर पूछा जाए प्रकाश का वेग कितना होता है, तो प्रकाश का वेग भी जो है वो थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है। आगे पूछा जा रहा है किस विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, ठीक है, तो यूज होता है आपका पीएच स्केल। पीएच स्केल के द्वारा किसी भी विलयन में जो हाइड्रोजन आयन है उनकी सांद्रता को मापा जाता है, और इसे बोलते क्या है, इसी को साइंटिफिक लैंग्वेज में बोला जाता है कि एसिडिटी और बेसिक बहुत चीज़ें जानने के लिए अर्थात अम्लीय और क्षारीयता जानने के लिए हम लोग जो है पीएच स्केल का मान करते हैं। और देखो जो पीएच में सेवन वैल्यू है वो आपका बताता है उदासीनता को, और जीरो से सिक्स जो है ये आपको बताता है एसिडिटी कि कौन सा जो है वो कितना है बिलियन, कितना एसिड एसिडिक है और कितना जो है बेसिक है। बेसिक होता है आपका सेवन से फोर्टीन तक का जो होता है वो आपका बेसिक बताता है, क्षारीय को डिनोट करता है। और अगर बाकी ऑप्शन की बात करें तो थर्मामीटर मालूम है या टेम्परेचर के लिए यूज होता है। बैरोमीटर क्या है, ये जो है आपका वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है। और हाइग्रोमीटर क्या है कि जो आर्द्रता है, सापेक्षिक आर्द्रता, उसे जानने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज करते हैं। देखते हैं आगे पूछा जा रहा है गुरुत्वीय त्वरण के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। जी के बारे में पूछा जा रहा है, बोल रहा है यह पृथ्वी की सतह पर हर जगह स्थिर है, तो ये तो गलत हो जाएगा, हर जगह स्थिर नहीं होता। फिर है कि यह बढ़ती ऊंचाई के साथ बढ़ता है, ये भी गलत हो जाएगा। ऊंचाई बढ़ने के साथ क्या होता है कि ये घटता है, जी का मान घटेगा, तो पृथ्वी के जैसे ही ऊपर जाएंगे तो जी के मान में कमी आएगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, जी का जो मान है वो क्या होता है कि ध्रुव पे अगर आप जाइएगा तो ध्रुव पे जो है जी का मान सबसे ज़्यादा होगा, जी का मान बढ़ जाएगा। इसका कारण क्या है कि पृथ्वी की त्रिज्या जो है वो आपका ध्रुव पे क्या होता है, सबसे कम होता है। और जैसे आप अगर आप विषुवत रेखा की बात करें तो विषुवत रेखा पे क्या है कि जो पृथ्वी की त्रिज्या है इसका मान जो है सबसे ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे जो आपका जी का मान है वो आपको सबसे कम मिलेगा, सबसे कम आपको भूमध्य रेखा पे और सबसे ज़्यादा जो है वो ध्रुव पे। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा, जी का मान यहाँ पे अधिक होगा ध्रुव पे।
आगे पूछा जा रहा है जब पानी को गर्म किया जाता है तो कौन सा गुण घट जाता है, मात्रा, घनत्व, आयतन और घनत्व दोनों या द्रव्यमान। तो याद रखिएगा जो गर्म करने पे क्या होता है कि इसका जो घनत्व घनत्व है उसमें कमी आ जाती है। गर्म करने के बाद क्या होता है कि जो अणु है वो और तेज़ी से इधर उधर मतलब विचरण करने लगता है, जिसके कारण जो इसका घनत्व होता है उसमें कमी आ जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है कि धातुओं की विद्युत चालकता पर बढ़ते तापमान का क्या प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन है या बढ़ता है या घटता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, पहले बढ़ता है फिर घटता है। तो देखो ये क्या है कि जब भी किसी विद्युत चालकता को गर्म किया जाता है या तापमान उसका बढ़ता है तो उसकी जो चालकता है वो आपका घट जाएगा, उसकी चालकता क्या होता है वो घट जाती है। क्योंकि जब धातु को गर्म करते हैं तो होता क्या है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो तेज़ी से गमन करने लगते हैं, और जब ये ज़्यादा तेज़ी से गमन करते हैं, कंपन करते हैं, तो एक दूसरे का जो है उस वो विरोध करना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण जो चालकता है वो प्रभावित होता है, अर्थात वो घट जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर साठ पूछा जा रहा है कि कौन सा गैस है जो सोडियम कार्बोनेट के साथ सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया के बाद प्राप्त होगा। तो carbon, methane, carbon dioxide, nitrogen. तो देखो पहला तो आपका कार्बन जो है कोई आपका गैस नहीं है, कार्बन एक तत्व हो गया। मीथेन यहाँ पे सी एच फोर, मीथेन क्या होता है सी एच फोर होता है। और नाइट्रोजन, तो यहाँ पे नाइट्रोजन का कोई चांस नहीं है क्योंकि सोडियम कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट का बात हो रहा है और सल्फ्यूरिक अम्ल का बात हो रहा है, तो यहाँ पे नाइट्रोजन तो नहीं निकलेगा। तो सही आंसर आपका यहाँ पे होगा कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है कि जब इन दोनों का प्रतिक्रिया करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड हमें वो निकलता है, और इसका परीक्षण होता है जब ये चूने के जल में से प्रवाह इसके गैस को प्रवाहित करते हैं तो वो दुधिया कर देता है। तो सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी का सी नंबर। आगे पूछा जा रहा है जल तथा चौक के मिश्रण को निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा पृथक किया जाता है। तो देखिए जल और चौक के मिश्रण को पृथक करने के लिए जो है वो निस्यंदन, अवसादन और निस्तारण, इन तीनों विधियों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं अगले प्रश्न को। आगे पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर कितना होगा? सिक्सटी थ्री, सिक्सटी टू। पूछा जा रहा है कि हाइड्रोजन को जलाने पर वह किस रूप में परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन है राख, जल, लावा, क्लोरीन। तो देखिए हाइड्रोजन को जलाने पे जो है वो किसमें चेंज हो जाएगा, जलेगा किसमें, ऑक्सीजन की सहायता से, तो ये जल के जो है आपका एच टू ओ देगा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। पूछा जा रहा है निम्नलिखित में हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। तो देखो हाइड्रोजन का समस्थानिक तीन समस्थानिक होता है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। तो ऑर्गन जो है इसका सही समस्थानिक नहीं होगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बनता वाला तत्व कौन सा होता है? क्लोरीन, फ्लोरीन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका क्लोरीन।
क्लोरीन में जो है इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक पाई जाती है। देखो क्लोरीन फ्लोरीन ये सारे क्या है कि आपका जो है हैलोजन ग्रुप के अंतर्गत आते हैं और इनमें हैलोजन ग्रुप में इलेक्ट्रॉन की बंधुता सबसे अधिक पाई जाती है। ठीक, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे पूछा जा रहा है कि ग्रीनोकाइट किसका अयस्क है? पोटेशियम, कैडमियम, सोडियम, मैग्नीशियम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए ग्रीनोकाइट जो है ये आपका कैडमियम का अयस्क होता है। आगे निम्नलिखित में किस हीरे का प्रयोग कांच काटने में किया जाता है? सफ़ेद, काला हीरा, लाल हीरा या हरा हीरा। तो याद रखिएगा काला हीरा का उपयोग जो है वो हीरा काटने में प्रयोग होता है, मतलब कांच काटने में होता है। इसके अलावा पत्थर को छेदने में भी इसका यूज होता है और हीरे को तराशने में भी जो है इसका यूज किया जाता है। आगे मिलान करना है पदार्थ और उस उनके तत्वों से। तो देखो हीरा या फिर ग्रेफाइट ये दोनों क्या है कि कार्बन के अपरूप है, तो ये हीरा हो जाएगा आपका कार्बन। फिर है मानिक, मानिक में जो है वो क्रोमियम पाया जाता है, ये भी सही है। संगमरमर में क्या है कि कैल्शियम पाया जाता है, तो ये सही है। सीमेंट में क्या है कि कैल्शियम सीमेंट जो है वो आपका कैल्शियम का एल्यूमिनेट होता है और कैल्शियम का सिलिकेट होता है, तो इसलिए सीमेंट का एल्यूमिनेट हो जाएगा। तो इसका जो सही बनेगा वो बनेगा one two four three, one two four three, option number B जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे पूछा जो हुआ है किस मौलिक अधिकार का लक्ष्य सामाजिक भेदभाव का उन्मूलन करना है? स्वतंत्रता, समानता और शोषण के विरुद्ध अधिकार या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका समानता का अधिकार। समानता का अधिकार जो है वो क्या करता है कि सामाजिक भेदभाव का उन्मूलन की बात करता है। आपको मालूम होगा कि हमारा जो मौलिक अधिकार है वो छः प्रकार का मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है और उसमें जो है आपका समानता का अधिकार है वो चौदह से लेके अठारह तक वर्णित है। समानता के अधिकार के अंतर्गत हम लोग क्या क्या देखते हैं? एक तो देखते हैं विधि के समक्ष समानता होता है, ठीक है, कि कानून की नज़र में सब समान होगा। फिर है कि धर्म, जाति, नस्ल इत्यादि के आधार पर जो भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो ये भी समानता का अधिकार है, अर्थात सामाजिक भेदभाव का उन्मूलन कर रहा है। फिर एक जो आपका अनुच्छेद सोलह होता है वो होता है लोक नियोजन, मतलब कि नौकरी पाने के लिए जो है किसी में भेदभाव नहीं किया जाएगा, वो हो गया। फिर एक होता है आपका अनुच्छेद सत्रह, सत्रह क्या है? अस्पृश्यता का अंत होता है, तो वो भी क्या होता है कि सामाजिक भेदभाव को उन्मूलन करने का काम कर रहा है। और अनुच्छेद अठारह जो है वो होता है उपाधियों का अंत, तो उपाधि मतलब किसी को विशेष उपाधि ना मिले तो वो भी जो है सामाजिक भेदभाव को उन्मूलन करता है। अगर बात करें स्वतंत्रता के अधिकार की तो ये आपका अनुच्छेद उन्नीस से लेकर इक्कीस तक में वर्णित है और शोषण का अधिकार जो है वो आपका तेईस और चौबीस में वर्णित है। इसके अलावा जो है एक आपका होता है धार्मिक धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, तो धार्मिक वो आपका पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक आ जाता है। और फिर होता है अल्पसंख्यक, या अल्पसंख्यक नहीं बोल सकते हैं सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार, जिसमें मिली जो अल्पसंख्यक लोगों को ज़्यादा मिला मतलब ज़्यादा विशेष लोग के लिए बल दिया गया। तो संस्कृति और शिक्षा का जो अधिकार है वो आपको उनतीस से तीस तक होता है। तो ये पांच हो गए। इसके अलावा एक होता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसमें कि अगर आपका मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो रहा है तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में वो आप दायर कर सकते हैं। तो उल्लंघन के प्रति जो अधिकार है वो आपका अनुच्छेद बत्तीस में वर्णित है। तो ये यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, पूछा जा रहा है कि सदन की अनुमति के बिना कोई भी सदस्य कितनी अवधि से अधिक समय के लिए सदन की सभी बैठकों में अनुपस्थित रहता है तो सदन तो सदन उसका पद जो है रिक्त घोषित कर देगा। तो याद रखिएगा कोई भी व्यक्ति सांसद जो है अगर सदन से साठ दिनों तक बिना किसी अनुमति के अगर वो अनुपस्थित रहता है तो सदन से उसका जो सदस्यता है वो रिक्त कर दिया जाता है। ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का वर्णन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के किस अनुच्छेद में किया गया है? ऑप्शन है अनुच्छेद सत्तर, अनुच्छेद इक्यावन, उसके बाद है अनुच्छेद तिरपन और अनुच्छेद चालीस। तो याद रखिएगा अनुच्छेद इक्यावन के तहत जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा का वर्णन जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत किया गया। और अगर बात करें राज्य के नीति निर्देशक तत्व की तो आपको मालूम होगा कि यह कहाँ से लिया गया, आयरलैंड से लिया गया। और ये कौन से भाग में आता है, तो ये भाग चार के अंतर्गत आता है, भाग चार के अंतर्गत ये आता है। ठीक है, और इसमें जो आपका अनुच्छेद है वो आपका छत्तीस से लेके इक्यावन तक है। और इक्यावन में क्या था कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा का वर्णन किया गया था। अगर बात करें अनुच्छेद उनचास की तो अनुच्छेद उनचास बोलता है कि जो भी हमारे राष्ट्रीय महत्व के स्मारक है या स्थान है उन सारे राष्ट्रीय स्मारकों का जो है जो राष्ट्रीय स्मारक या वस्तुएं हैं उनका जो है गवर्नमेंट संरक्षण करेगी। ये आपका बोलता है अनुच्छेद कितना, फोर्टी नाइन। उसके बाद फिर जो आपका फोर्टी है अनुच्छेद चालीस, उसके अंतर्गत बोला गया कि ग्राम पंचायत का गठन किया जाएगा। ग्राम पंचायत का गठन का वर्णन किसमें है, तो अनुच्छेद चालीस के अंतर्गत किया गया है। अनुच्छेद तिरपन क्या है, तो अनुच्छेद तिरपन जो आपका ये डीपीएसपी से रिलेटेड नहीं है। इसमें बोलता है अनुच्छेद तिरपन कहता है कि जो भारत है, भारत की कार्यपालिका की शक्ति जो है वो किसमें निहित होगी, तो राष्ट्रपति में निहित होगी। ये स्टेटमेंट जो है अनुच्छेद तिरपन में कहा गया है। आगे कि किस अनुच्छेद के तहत राज्यसभा संसद को राज्य सूची के विषयों पर विधि बनाने हेतु अधिकृत कर सकती है, मतलब कौन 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 से ऐसे अनुच्छेद हैं जो राज्य सूची के विषय पे भी जो है वो केंद्र सरकार कानून बना सकती है, उसके बारे में पूछा गया। ऑप्शन है अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस, दो सौ सैंतालीस, दो सौ पचास या दो सौ इक्यावन। तो देखो यहाँ पे आपका दो सौ सैंतालीस, अड़तालीस ये सारे जो अनुच्छेद है उस पर क्या है कि जो संसद है वो कानून बना सकती है। ठीक, तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ई।
यहाँ पे जो आपका आर्टिकल दो सौ सैंतालीस होगा उसमें क्या बताया गया कि कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना का जो कार्य है, ठीक है, जो कोर्ट कुछ अतिरिक्त अगर कोर्ट बनाया जाएगा तो उस कोर्ट से संबंधित कानून जो है वो राज्य सूची का विषय है, लेकिन केंद्र जो है उस पर कानून बना सकता है। देखो कोई भी विषय जिस पे जो राज्य सूची का है केंद्र तभी कानून बना सकता है जब राज्यसभा में जो है उससे रिलेटेड दो बटे तीन बहुमत से वो विधेयक अगर पारित हो जाए, वो अनुमति दे दिया जाए, तभी जो है उस विषय पे केंद्र सरकार के द्वारा कानून बनाया जा सकता है, ऐसे नहीं होगा। तो एक तो आपका दो सौ सैंतालीस हो गया, उसके बाद फिर दो सौ पचास, इसके तहत क्या है कि आ, किसी भी विषय पे केंद्र जो है वो राज्य सूची के विषय पे कानून बना सकता है आपातकालीन स्थिति में। तो ये चीज़ बताया गया है आर्टिकल 250 में। 248 क्या है कि कोई भी वैसी वैसा विषय जो कि ना राज्य सूची का विषय है ना समवर्ती सूची का है, तो वैसे में वो जो बोला जाता है ना अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होती है, तो वो सारा जो है वो आर्टिकल 248 के अंतर्गत वर्णित है। तो यहाँ पे क्या होगा, दो सौ सैंतालीस हो जाएगा, 250 हो जाएगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। आगे पूछा जा रहा है कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत कैग को कर्तव्य एवं शक्ति प्रदान की गई है। कौन सा क्वेश्चन है आपका 72, तो इसका देख लेते हैं ऑप्शन को। ऑप्शन है अनुच्छेद 148, एक सौ उनचास, एक सौ इक्यावन और एक सौ बावन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद एक सौ उनचास। अनुच्छेद एक सौ उनचास के तहत जो है कैग का वर्णन किया गया है, जिसमें कि बोला गया है कि कैग जो है वो अपने कर्तव्य और शक्तियों से संबंधित कार्य करेगा। और इसकी नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति के द्वारा जो है कैग की नियुक्ति की जाती है, राष्ट्रपति के द्वारा। और अनुच्छेद 148 क्या है, तो अनुच्छेद 148 में जो है कैग का सेवा का शर्त दिया हुआ है। कैग का सेवा का शर्त जो है वो आपका अनुच्छेद 148 में वर्णित है और उसकी शपथ का वर्णन भी जो है इसमें किया गया है। ठीक है, तो 148 और एक सौ उनचास आप याद रखिए कि किससे रिलेटेड है, एक आपका कैग से रिलेटेड है, controller and auditor general of India होता है। आगे संसद का व्यय का लेखा जोखा निम्नलिखित में से कौन देखता है, नीति आयोग, कैग, वित्त आयोग, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें जो देखने का काम है वो आपका नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के द्वारा किया जाता है। ठीक है, संसद का जो भी व्यय होगा उसका लेखा जोखा कौन रखेगा, तो कैग के द्वारा रखा जाता है। और जो कैग है इससे रिलेटेड जो भी अपना रिपोर्ट है, वार्षिक रिपोर्ट है, वो किसे सौंपेगा, तो वो जो है राष्ट्रपति को सौंपता है। ये भी पूछा जाता है कि कैग अपना रिपोर्ट जो है वो किसे सौंपता है, तो राष्ट्रपति को। देखते हैं आगे। आगे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सी अनुसूची भूमि सुधार संबंधी अधिनियम से संबंधित है, सातवीं, आठवीं, नौवीं या दसवीं। तो याद रखिएगा जो नौवीं अनुसूची है वो आपका किससे है, भूमि संबंधी सुधार अधिनियम से रिलेटेड है नौवीं अनुसूची। और इसमें जो है मतलब वर्तमान में क्या है कि इस अनुसूची में दो सौ चौरासी।
कानूनी हैं। आठवीं अनुसूची क्या है? तो इसमें जो है बाईस भाषाओं के बारे में दिया हुआ है। बाईस जो भाषाएं हैं उनका जो वर्णन है बाईस भाषाओं का, वो आपका आठवीं अनुसूची में है। दसवीं अनुसूची में क्या है? तो आपका जो दल बल विरोधी कानून है, ठीक है, दल बल विरोधी जो कानून है वो आपका किस में आता है? दसवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है। टोटल अनुसूची की संख्या कितनी है? तो वो आपका जो है बारह अनुसूचियां हैं। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले संविधान सभा के किस सदस्य के अनुसार संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है? नेहरू, एन एन पालकीवाला या अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर या के एम मुंशी। तो याद रखिएगा अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर के द्वारा ये बोला गया था कि संविधान की प्रस्तावना जो है वो क्या है, हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है कि मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्व विषयों के संबंध में कौन सा कथन सही है, सही है? पहला है कि वे एक दूसरे के पूरक है, दूसरा है कि वे परस्पर विरोधी हैं, फिर बोला गया कि इन दोनों में कोई अंतर नहीं है और उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। तो देखो क्या होता है कि जो मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट है, ये क्या होता है कि जो नागरिक है उनका जो राजनीतिक अधिकार एक तरीके से होता है या फिर नैसर्गिक अधिकार बोला जाता है। और जो नीति निर्देशक तत्व होता है ये क्या है कि राज्य के ऊपर डिपेंड करता है। अगर राज्य के पास संसाधन है तब जो है वो और नागरिकों को ये अधिकार देता है और एक तरीके से ये जो है आपका आर्थिक अधिकार हो जाता है, ठीक है, आर्थिक और सामाजिक अधिकार को रिप्रेजेंट करता है। तो ये दोनों मिल के ही जो है वो क्या करता है कि मनुष्य के लिए जो नागरिक है, नागरिकों के लिए संपूर्ण अधिकार को एक तरीके से परिभाषित करने का काम करता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि वे एक दूसरे के पूरक है, विरोधी नहीं है, ठीक है। जैसे देखो विरोधी क्यों नहीं है, आप अगर देखो तो जो छः से चौदह साल के बच्चे हैं उन्हें पढ़ने की बात जो है आपका मौलिक अधिकार में भी किया गया, नीति निर्देशक तत्व में भी किया गया। तो ये तो विरोधी यहाँ से प्रूफ हो रहा है कि ये बिल्कुल विरोधी नहीं है। फिर आगे कि भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश किसने की थी? तो आपको मालूम हुआ कि जो बलवंत राय मेहता समिति है उनके द्वारा बोला गया था कि त्रिस्तरीय पंचायत समिति होना चाहिए। और बलवंत राय मेहता ये अन्य समिति कब बना था? तो ये 1957 में बना था। और फिर वो क्या होता है कि 1959 में जो है इनके द्वारा एक रिपोर्ट दिया जाता है, ठीक है। उसी के बाद पंचायती राज अधिनियम वगैरह लाया जाता है। आगे चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? बोला जा रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। देखो चालीसवां, हम पहले तो ये आप ये याद रखो कि ये चालीसवां संविधान संशोधन आया कब था? तो 1978 में आया था। और इसमें आंतरिक अशांति की जगह सशक्त विद्रोह शब्द को शामिल किया गया था। ये जो है इस में जो है नहीं, ये इसमें बोला गया था, ठीक है। इसमें क्या हुआ था कि आंतरिक अशांति की जगह पे यूज किया गया था कि अगर कोई सशक्त विद्रोह होगा तभी जो है आपातकाल लाया जा सकता है। ये चेंजेस इसमें किए गए थे। तो ये तो आपका सही है। और यहाँ पूछा जा रहा है कौन सही नहीं है। देखते हैं बाकी के स्टेटमेंट को भी। क्वेश्चन नंबर कितना है आपका? सेवेंटी सेवन।
सेवेंटी एट था। फिर दूसरा जो स्टेटमेंट है वो बोला जा रहा है कि इसके तहत जो मौलिक अधिकार की सूची में संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। फोर्टी फोर अमेंडमेंट के द्वारा ही ये काम किया गया था और इसमें जो है वो हटा दिया गया था। फिर है कि राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद की सलाह को एक बार वापस करने का अधिकार मिला, ये स्टेटमेंट भी सही हो जाएगा यहाँ पे। फिर एक गणपूर्ति या कोरम को समाप्त कर दिया गया था, तो ये गलत हो जाएगा। ये जो कोरम को समाप्त करने की बात है ये आपका किया कब गया था, तो ये जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसी में हुआ था कि गणपूर्ति या कोरम का जो प्रावधान है उसे समाप्त कर दिया जाए। हालांकि चौवालीसवां में क्या हुआ कि गणपूर्ति या कोरम को जब पुनः बहाल किया गया, तो समाप्त नहीं किया गया था बल्कि पुनः बहाल किया गया था चौवालीसवीं संविधान संशोधन के द्वारा। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है परंपरा के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति करते समय सहम प्रायः सहमति होती है। फिर से देख ले रहा, पूछा जा रहा है परंपरा के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति करते समय प्रायः राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति क्या करता है, भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करेगा। आ, ये नहीं होता बल्कि वो राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श करता है, ये ऐसा बोला गया है, तो ये परंपरा है, ऐसा संविधान में लिखा हुआ नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सेवेंटी नाइन का सी। फिर पूछा रहा है किस भाग को भारत का मैग्नी मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है, तो याद रखिएगा कि भारत का जो मतलब संविधान में जो मौलिक अधिकार है भाग तीन में वर्णित, उसी को जो है मैग्ना कार्टा की संज्ञा दिया जाता है। ठीक है, देखते हैं अगले प्रश्न को। और बाकी आपको मालूम ही होगा कि भाग चार जो है आपका क्या, ये आपका डीपीएसपी है, और भाग पाँच क्या है, ये आपका मौलिक कर्तव्य है। मौलिक कर्तव्य का नहीं, मौलिक कर्तव्य आपका जो है भाग चार क में है मौलिक कर्तव्य। ठीक, भाग पाँच क्या है, तो इसमें जो है संघ का वर्णन है। आगे राष्ट्रीय आय की गणना किस विधि द्वारा की जाती है, तो याद रखिएगा राष्ट्रीय आय की जो गणना है वो कई तरीके से निकाला जाता है। ठीक है, एक होता है आय विधि, दूसरा होता है व्यय विधि और तीसरा होता है उत्पाद विधि। और आय विधि में क्या होता है, उत्पादन जितना भी उत्पादन हुआ है उस सभी को जोड़ के जो है हम लोग निकालते हैं, जबकि व्यय विधि में जो भी खर्च होता है उसके द्वारा निकाला जाता है। ठीक, और जो उत्पाद विधि है, उत्पाद विधि में जो भी फर्म द्वारा चाहे वो वस्तु हो या सेवा हो, उन सभी का जो उत्पादन हुआ है उनके आधार पे होता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, उपरोक्त में से एक से अधिक। देखते हैं अगले प्रश्न को। पूछा जा रहा है भारत का दूसरा सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग कौन सा है, चीनी उद्योग, कपास उद्योग, कपड़ा उद्योग या स्टील उद्योग। तो याद रखिएगा चीनी उद्योग जो है वो सबसे सेकेंड सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग है। पहला कौन है, तो सबसे ज़्यादा जो है कृषि आधारित उद्योग कपास उद्योग को माना जाता है, और कपास उद्योग के बाद जो है चीनी उद्योग का नंबर आता है। चीनी में अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ा चीनी उत्पादक राज्य कौन सा है, तो वो आपका महाराष्ट्र आ जाएगा, और ऐसे गन्ना के उत्पादन में जो है वो आपका यूपी आ जाता है।
आगे कि वर्ष 2023 में प्रस्तुत किया जाने वाला बिहार आर्थिक सर्वेक्षण निम्नलिखित में कौन से क्रम का था? ठीक है, आर्थिक सर्वेक्षण कौन से क्रम का था ये पूछा जा रहा है, तो याद रखिएगा ये इस बार का सत्रहवां था, सत्रहवां क्रम में क्रम में ये सत्रहवें नंबर का था। ठीक, अगला है केंद्रीय बजट 2023 के अनुसार कर छूट का लाभ उठाने के लिए आय सीमा क्या है? छः लाख, सात लाख, आठ लाख या दस लाख रुपये। तो याद रखिएगा इस बार का जो बजट जारी किया है 2023 का, उसमें बोला गया कि सात लाख तक के लोगों को जो है वो आय से छूट दी जाएगी। आगे कि पृथ्वी का एल्बिडो की घटना को किस प्रकार व्यक्त किया जाता है? देखो एल्बिडो होता ही है कि अगर लाइट जो है वो सन से पृथ्वी पे आती है और पृथ्वी के द्वारा जो है अगर उसे वापस कर दिया जाता है तो वही जो है आपका एल्बिडो कहलाता है। और एल्बिडो जो है अलग अलग क्षेत्रों के लिए अलग अलग होता है। जैसे जो पहाड़ी क्षेत्र मतलब पहाड़ी क्या जो ध्रुवीय प्रदेश है या फिर जो बर्फीला प्रदेश है उनका उसका जो है एल्बिडो है वो सबसे ज़्यादा होता है, मतलब सबसे ज़्यादा जो है वो परिवर्तित करता है। इसलिए आप देखते होंगे कि जो भी स्नो वाला रीजन होता है, जो बर्फीला क्षेत्र होता है, वहाँ पे जो है लोग चश्मा यूज करते हैं, ठीक है, क्योंकि आग के ऊपर जो है रोशनी वो है वो ज़्यादा पड़ती है, तो एल्बिडो वहाँ पे ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि सौर विकिरण का कितना प्रतिशत जो है वो वापस अंतरिक्ष में जाता है, तो याद रखिएगा सौर परसेंट प्रतिशत का जो है सौर विकिरण का तीस परसेंट वापस जो है अंतरिक्ष में परिवर्तित हो जाता है एल्बिडो का। फिर है कि निम्नलिखित में कौन सा गैस वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा अर्थात आयतन आयतन में उसका परसेंटेज जो है वो सर्वाधिक है, कौन सी गैस का? Neon, carbon dioxide, argon, helium या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका आर्गन। आर्गन जो है उसका सर्वाधिक मात्रा में वायुमंडल में इसका स्थिति पाया जाता है। और आर्गन होता कितना है तो ये आपका zero point nine three two होता है। आर्गन कितना होता है? Zero point nine three two होता है। वहीं अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो ये आपका zero point zero three percent होता है, ठीक। और नियॉन जो है और भी कम होता है, ये जो है zero point zero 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 मतलब तीन जीरो के बाद फाइव अगर आप लगाओगे तब जाके जो है ये आपका होता है नियॉन की मात्रा, और हीलियम की मात्रा जो है लगभग इतना ही होता है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में जो है मतलब इन सब में वो आपका नियॉन पाया जा रहा है। और ऐसे तो आपको मालूम होगा कि जो नाइट्रोजन है वो सर्वाधिक मात्रा में 78% नाइट्रोजन पाया जाता और लगभग 21% जो है वो आपका ऑक्सीजन पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है वो कार्बन डाइऑक्साइड का पूछा जाता है 0.03 प्रतिशत, और नियॉन जो है जीरो, आर्गन जो है zero point nine three two percent होता है। थर्ड नंबर पे आपका आर्गन आता है।
आगे है, निम्नलिखित में कौन प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है? कैलिफोर्निया, एल नीनो, सुसीमा या अलास्का? तो याद रखिएगा जो कैलिफोर्निया जलधारा है, कैलिफोर्निया जलधारा ये प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है, ठीक। और अगर एल नीनो की बात करें तो एल नीनो जो है वो आपका गर्म जलधारा होता है। सुसीमा भी ये क्या है, ये भी आपका गर्म जलधारा का उदाहरण है, ठीक। देखते हैं आगे, अलास्का ये भी क्या है कि ऊपर से नीचे आती है, मतलब ये भी आसपास के रीजन की अपेक्षा गर्म जलधारा होती है। आगे कोयला भंडारण में निम्नलिखित में कौन सा देश प्रथम स्थान पे है? तो याद रखिएगा यूएसए जो है वो कोयला के भंडारण में जो है वो प्रथम स्थान पे है, यूएसए। और अगर भारत में पूछा जाए तो भारत में जो है छत्तीसगढ़ और झारखंड ये जो क्षेत्र है वो आपका कोयला उत्पादन के लिए अग्रणी राज्य में जाने जाते हैं। आगे दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा चोटी कौन सा है? ऑप्शन है गुरु शिखर, महेंद्रगिरी, अनाईमुडी, डोडा बेटा। तो याद रखिएगा कि दक्षिण भारत का सबसे ऊंचा चोटी जो है वो आपका होता है अनाईमुडी। कौन सा? अनाईमुडी। और अनाईमुडी है कहाँ पे? तो ये आपका केरल में स्थित है, केरल में। आगे देखते हैं, पूछा जा रहा है निम्नलिखित में किस सागर या झील में सबसे अधिक लवणता पाई जाती है? मृत सागर, सांभर झील, बान झील या लाल सागर। तो याद रखिएगा बान झील में जो है सबसे अधिक सब लवणता पाई जाती है। देखो औसत जो लवणता होना चाहिए वो होना चाहिए महासागरों का पैंतीस प्रतिशत, ठीक है, वो औसत जल की लवणता होना चाहिए। जबकि जो वान सागर है उसकी जो लवणता है वो आपका तीन सौ तीस तक चली जाती है परसेंटेज के रूप में। वहीं जो मृत सागर है ये भी, यहाँ भी लवणता काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, दो सौ अस्सी के, दो सौ अस्सी नहीं, दो सौ अड़तीस के आसपास, दो सौ अड़तीस के आसपास यहाँ पाई जाती है। सम और ये बान झील अगर पूछा जाए कहाँ है तो ये आपका तुर्की में है, तुर्की में ये वान झील है। और सांभर झील मालूम ही होगा ये आपका राजस्थान में है, ठीक। देखते हैं आगे, और एक आपका आता है ग्रेट साल्ट लेक, उसकी भी जो लवणता है वो काफ़ी मानी जाती है और वो जो है आपका यूएसए में आता है, ग्रेट साल्ट लेक। देखते हैं आगे, पूछा जा रहा है ग्रीष्मकालीन मानसून का भारत में प्रवाह सामान्यतः किस दिशा में होता है? तो याद रखिएगा भारत में जो ग्रीष्मकालीन मानसून है वो आपका दक्षिण पश्चिम से लेकर जो है उत्तर पूर्व की ओर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है वो आपका दक्षिण पश्चिम मानसून का ही होता है। और सबसे पहले ये भारत के किस राज्य में आता है? तो केरल में आता है। आगे नर्मदा घाटी निम्नलिखित में से किस नदी घाटी पर्वत श्रृंखला में स्थित है? तो ये आपको मालूम होगा कि यह नर्मदा घाटी जो है ये आपका किस में आ जाता है? ये आपका सतपुड़ा और विंध्याचल का जो क्षेत्र है वहाँ पे आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और नर्मदा घाटी को बोला जाता है ये भ्रंश घाटी से होकर मतलब नर्मदा घाटी से जो है एक नदी बहती है नर्मदा, और इसलिए ये बोला जाता है। और ये भ्रंश घाटी से बहने वाली भारत की नदी है नर्मदा और ताप्ती, ये दो नदियाँ। और नर्मदा और ताप्ती ये दोनों क्या है कि आपका अरब सागर में जाकर गिरती है। ये भी बोला जाता है कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन है, तो नर्मदा और ताप्ती हो जाती है। आगे भारत और अफगानिस्तान के बीच कौन सी रेखा है, तो याद रखिएगा भारत और अफगानिस्तान के बीच जो है आपका ड्रन रेखा है। रेड क्लिफ कहाँ है, तो ये इंडिया और पाकिस्तान के बीच है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच। मैकमोहन कहाँ है, तो ये आपका जो है भारत और चीन के बीच है, इंडिया और चाइना के बीच आपका मैकमोहन मिल जाएगा। और L A C line of actual control, ये भी जो भारत और पाकिस्तान के बीच देखने को मिल जाता है। L A C, L A C है, देखो दो चीज़ होता है, एक होता है लाइन ऑफ कंट्रोल और एक होता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल इस तरीके से। तो एल ए सी जो है वो आपका चाइना वाले एरिया में देखने को मिलता है और एल ओ सी जो है वो आपका पाकिस्तान के साथ देखने को मिलता है। आगे सवाना घास का मैदान निम्नलिखित में से किस देश में पाया जाता है? ब्राज़ील, वेनेजुएला, तंजानिया या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखो जो सवाना है वो क्या है कि आपका जो पूर्वी अफ्रीका में पाया जाने वाला घास का मैदान है। और पूर्वी अफ्रीका के अलावा जो है आपका फिर कहाँ पाया जाता है? वेनेजुएला में पाया जाता है, ठीक। तो वेनेजुएला और कोलंबिया ये सारा जो क्षेत्र है वहाँ पे भी पाया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा हमारा वेनेजुएला हो जाएगा, उसके बाद फिर ब्राज़ील भी हो जाएगा, ब्राज़ील, वेनेजुएला और कोलंबिया ये सारे क्षेत्र में जो है ये सवाना घास का मैदान पाया जाता है। फिर एक आपका आता है प्रेयरी, प्रेयरी भी काफ़ी पूछा जाता है। और प्रेयरी कहाँ पे होता है, तो ये नॉर्थ अमेरिका में होता है, नॉर्थ अमेरिका में। फिर एक होता है आपका स्टेपीज, तो स्टेपी जो है वो आपका कहाँ पे है, तो वो आपका यूरोप में होता है, यूरोप में। फिर एक है पंपास, पंपास क्या है कि ये आपका दक्षिण अफ्रीका में जो है, जो अर्जेंटीना का क्षेत्र है अर्जेंटीना, वहाँ पे पंपास देखा जाता है। अर्जेंटीना, उरुग्वे और ब्राज़ील में भी ये देखा जाता है। आगे निम्नलिखित में कौन सा फसल मिट्टी में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण नहीं करता है? देखो जो भी दलहनी फसल है वो तो करेगा ही, और तो दलहनी फसल आपका कौन सा हो गया, एक तो मटर हो गया दलहनी फसल, तो वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेगा, ठीक। और यहाँ बोल रहा है कौन नहीं करता, तो यहाँ पे मटर करेगा, अल्फाफा ये भी करता है, ड्राई बीन्स भी करता है, और सोयाबीन अगर है तो सोयाबीन भी जो है वो भी करता है। तो जो भी दलहनी फसल है वो सारे जो है वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेंगे, और इनमें से जो है वो सभी करेंगे। और यहाँ पे हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं जो है वो हो जाएगा, क्योंकि पूछा जा रहा है कौन नहीं करता है। आगे की पर्यावरण किससे बना होता है, तो याद रखिएगा पर्यावरण जो है वो जैविक और जैविक दोनों घटकों के द्वारा बने हुए होते हैं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा ई नंबर, उपरोक्त में से एक से अधिक जैविक और अजैविक दोनों घटकों के द्वारा पर्यावरण का निर्माण होता है। देखते हैं अगले प्रश्न को, क्वेश्चन नंबर कितना हो जाएगा, 97 हो जाएगा।
नाइन्टी सेवन। देखो, हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन इसमें सारा चीज़ जो है ना आपको बताया जा रहा है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है। जल्दी हम लोग इसको अब कंप्लीट कर लेंगे। पूछा जा रहा है कि धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतः पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय होता है। धारणीय विकास के बारे में बोला जा रहा है, तो ये क्या होता है, ये आपका होता है प्राकृतिक संसाधन बोला जा रहा है, भौतिक संसाधन, औद्योगिक संसाधन या सामाजिक संसाधन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका प्राकृतिक संसाधन। वो एक पीढ़ी से जो अगली पीढ़ी को हम लोग पहुंचा रहे हैं वो क्या पहुंचा रहे हैं, तो प्राकृतिक संसाधन ही पहुंचा रहे हैं। तो वही पूछा जा रहा है कि धारणीय विकास जो हम लोग कर रहे हैं उसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ी का संवेदनशीलता क्या होगा, तो जो प्राकृतिक संसाधन है वही, भौतिक तो है कि वो अपने ऊपर है, आप जितना जो है वो चीज़ें बना सको, लेकिन प्राकृतिक संसाधन वो लिमिट है, इसलिए वो संवेदनशील होता है। आगे कि सतत विकास के लिए क्या आवश्यक है, तो सतत विकास के लिए एक तो आपका जैव विविधता का संरक्षण आवश्यक है, प्रदूषण का निरोध और नियंत्रण आवश्यक है, और फिर निर्धनता को घटाना उतना नहीं है, लेकिन ये दोनों हो जाएगा तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा उपरोक्त में से एक से अधिक। ठीक है, आगे देखते हैं। फिर पूछा जा रहा है सौर <clears throat> विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है, तो देखो सौर विकिरण जो है वो आपको हेल्प करता है किसमें, तो जल चक्र में भी हेल्प करेगा, ठीक, और सबसे ज़्यादा तो जल चक्र में हेल्प करेगा, तो आपका सही आंसर हो जाएगा जल चक्र में। फिर शुष्क हवा में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है, अभी हम लोगों ने देखा था कि नाइट्रोजन की मात्रा जो है वो वायुमंडल में पाई जाती है नाइन्टी सेवेंटी एट परसेंट, और जो ऑक्सीजन है वो आपका पाया जाता है ट्वेंटी लगभग ट्वेंटी वन परसेंट। देख लेते हैं मैथ के प्रश्न को, यहाँ पे सिर्फ हम लोग जो इसके ऑप्शन को देख लेंगे जो करेक्ट आंसर है, तो 101 का हो जाएगा सी नंबर 25 ईयर, 102 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C root under root two is to one. फिर एक सौ तीन, एक सौ तीन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी 390। 104 का जो सही आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 20, उनचास और चौंसठ। देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच, एक सौ पाँच का जो सही आंसर है वो होगा आपका उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा 80 डिग्री, 80 डिग्री। 108 नंबर देख ले रहा है, 108 का जो होगा करेक्ट, 108 नहीं 106, 106 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। 107 की बात करें तो 107 का करेक्ट आंसर हो जाएगा 15,000, ऑप्शन नंबर बी। फिर 108 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 108 में है क्या आपका, ये आपका ब्याज का है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 12,500। फिर 109 की बात करें तो 109 जो है वो आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 43.33। 110, 110 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 80, और 111 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रेशम का कीड़ा। 112, 112 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। 113, 113 का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 113 नंबर का।
ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 114 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नीरव। और 115 को देखते हैं, 115 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे पुत्री का संबंध होगा। 116 की बात करें तो 116 जो है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 16 जो है इसमें त्रिभुज की संख्या होगी। 117, 117 में यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 60। फिर 118, 118 का करेक्ट आंसर होगा आपका ए नंबर छः बजकर बत्तीस पूर्णांक आठ बटे ग्यारह मिनट। और 119 का हो जाएगा ए अलर्ट। और 120 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 9। ठीक है, तो इस तरीके से जो आपका सेट नंबर सेवन था वो कंप्लीट हो गया। जल्द ही हम लोग जो है सेट नंबर एट में मिलेंगे। Thank you.